शहजाद साहब thank हो गया।
हो गया हो गया सर हो गया।
अच्छा thank you doctor Rakshanda. तो आपसे एक क्वेश्चन भी है, चौधरी साहब ने पहला क्वेश्चन जो है ना वो क्लास शुरू होने से पहले ही भेज दिया हमें, तो जब तक हम बात कर रहे हैं आप ज़रा इस पर रिसर्च करें कि तज़हलू जो फेल है ये किस किस बाब से आता है। अच्छा, अंटिल then let's continue. तो आज हम जो है बात कर रहे हैं कि क्विज का रिजल्ट अनाउंस कर रहे हैं क्यूसी सिक्स का। क्यूसी सेवन के क्विज पर कोई क्वेश्चंस थे उनको आंसर करेंगे इंशाल्लाह, और Surah Al Hajj का इंट्रोडक्शन करेंगे और पैरामीटर सेट करेंगे क्यूसी सेवन के लिए, और फॉर्मेट कि हम कैसे इस क्यूसी सेवन को ज़्यादा दिलचस्प बना सकते हैं, इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, और हम कैसे इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं in the best possible way. और चौथी डिस्कशन मेरी है आज हमने करनी है आपसे बलागा के कोर्स के मुतालिक। और शहजाद साहब उसी से शुरू ना करें, किससे शुरू करें आज?
सर बलागा के हवाले से बिल्कुल अगर उसके हवाले से कुछ कंफर्मेशन
उससे उससे पहले उससे पहले शुरू कर लेते हैं अलबलागा, क्योंकि उसमें मैं काफ़ी देर से काम कर रहा हूँ दिनों से, तो आपसे शेयर करना है अब तक की जो रिपोर्ट है। एक बात तो ये है कि और इसके अंदर चूंकि अब क्यूसी सिक्स भी क्यूसी सेवन बन गई है, तो आप लोग भी पहली बात तो ये है कि ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो है ना हमने बैठ के जो है अंदाज़ा लगाया कि अगर करना ही है तो ये बार बार तो कोर्स होना नहीं है, तो इसमें आप भी ज्वाइन अगर करना चाहें तो कर लें। That was the good part. अब आप सुने इसके जो the other side of the coin, जो जिन टीचर से, जो मेरे टीचर थे बीस साल पहले, उनसे मेरी कल रात को मुलाकात हुई। So we discussed about the course. उन्होंने मुझे क्या क्या बातें बताई, ये ज़रा गौर तलब हैं। एक तो उन्होंने कहा जी ज़रूर करना चाहिए, नेक्स्ट स्टेप यही है, और बहुत पहले कर देना चाहिए था, करना चाहिए। लेकिन उनका उनका ख्याल क्या, उनका मतलब उनका जो अप्रोच, उनका जी एक तो इसको कहते हैं मैं तो नहीं पढ़ाता इसको ऑनलाइन, और हमने जो ऑनलाइन पढ़ा है कोर्सेज, तो जिनको नहीं पता मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर हसन बंदरी की, जो टीचर हैं अरबिक के और बलागा के इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में, और ये पिछले 20, 22, 25 साल से पढ़ा रहे हैं वहाँ पर। और आ, मैं इनका स्टूडेंट था ट्वेंटी ईयर्स अगो। तो इन्होंने जो बातें मुझे तक पहुंचाई, पहली बात तो ऑनलाइन उन्होंने कहा जी ये हो सकता है ऑनलाइन, लेकिन उन्होंने कहा जी हमारा मेरा तजर्बा नहीं है ऑनलाइन का सक्सेसफुल, और लेकिन हर एक का अपना अंदाज होता है। उन्होंने कहा जी मैं तो फिजिकल क्लास ही पढ़ा सकता हूँ और पढ़ाऊंगा और फ़ायदेमंद होगा। लेकिन नेक्स्ट फिर हमने कहा जी कैसे पढ़ाएंगे और कौन सी किताब से। तो जो मैंने स्टडी किया था दुरूसुल लुगा जो बुक है, जो किसी ने शेयर भी की थी उसकी स्लाइड्स, बल्कि thank you I think Zia भाई ने शेयर की थी स्लाइड्स पावर पॉइंट, तो वो मेरी प्रेफरेंस है। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, स्टैंडर्ड बुक जो है वो है बलागतुल वादिह, यही है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती है, और उन्होंने कहा यही किताब मैं 20-25 साल से पढ़ा रहा हूँ, तो so that is the option that he wants to go with. अच्छा, नंबर तीन, कहते हैं तो अरबी में पढ़ाया जाता है कोर्स, उर्दू में नहीं होता, लेकिन अरबी में समझ आ जाती है और नहीं समझ आती तो हम समझा भी लेंगे। तो मैं आपके सामने चैलेंजेस रख रहा हूँ। हमने कहा अच्छा ठीक है, देख लेते हैं कि फिजिकल क्लास भी हो और अरबिक में भी हो और उसको समझा भी देंगे। तो नेक्स्ट नेक्स्ट उन्होंने कहा जी जो टिपिकल क्लासेस वो पढ़ाते रहते हैं, तो उन्होंने मुझे अपनी स्टैट्स दी कि जी पचास से स्टूडेंट्स की क्लास अगर शुरू होती है तो आखिर में दस रह जाते हैं। अच्छा ठीक है, ये भी I don't know how to view this, लेकिन ये भी एक चैलेंज है। नेक्स्ट फिर मैंने हमने मैंने भी और शहजाद साहब ने भी ज़रा स्टडी किया नेट पर क्या क्या चॉइसेस हैं, क्या करना चाहिए। एक तो हमने ये तय किया कि हम इस सैटरडे को क्लास नहीं शुरू करते, बल्कि एक हफ्ते का गैप लेके नेक्स्ट सैटरडे को क्लास शुरू करते हैं। इन बिटवीन हम सारे ऑप्शंस और भी देखते हैं। इनसे हमने ये कह रहे हैं कि आप इंट्रोडक्टरी क्लास ये पढ़ाएं नेक्स्ट सैटरडे को, और हम इवेल्युएट करें कि क्या is that the way to go. Other options include के ऑनलाइन पढ़ाया जाए दुरूसुल लुगा जिसकी स्लाइड्स मौजूद हैं, that's one option. Third option is, मेरी भी बात हुई डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब से कि आप क्या एडवाइस करते हैं। उन्होंने कहा पहली बात तो है कि बिल्कुल सही डायरेक्शन में आप जा रहे हैं कि बलागा का कोर्स जो है वो पढ़ाना चाहिए, पढ़ना चाहिए, और हमने भी कहते हैं इस पे इब्तदा की है, and he sent me some links and some slides जो मैंने अभी देखी नहीं है, तो वो कह रहे हैं इसको भी आप स्टडी करके देख लें। तो एक ऑप्शन ये है कि उनका उनकी अब कहते हैं हमने बिल्कुल ले मैन अप्रोच में इसको टैकल किया है, तो उसको भी मैं इस हफ्ते स्टडी कर लूंगा। प्लस आपसे बात करने का मकसद ये है कि आपकी इनपुट चाहिए।
कि how do we approach this subject, क्योंकि it is very important in the aspect के एज कुरान स्टूडेंट्स हमने इस तरफ जाना ही जाना है, तो इसको किस अंदाज में किया जाए। मुझे पता चला है लोगों के लिए बहुत मुश्किल है फिजिकल क्लास में आना। हमें 11 रजिस्ट्रेशंस कंफर्म हुई हैं सिर्फ अब तक, और अगर इसमें से भी पांच रह गए तो I don't know what will happen, but I am game. मैं तो क्लास में मौजूद हूँगा as a student and assistant. तो आप लोगों ने ये ड्यूरिंग the week मेरे से पर्सनली भी डिस्कस कर सकते हैं नंबर पे, शहजाद साहब से भी कर सकते हैं। और अगर शहजाद साहब एक सेपरेट ग्रुप बना दें बलागा का कि जो इंटरेस्टेड है उसको उस ग्रुप में डाल के we can discuss कि what should be the format और इसको कैसे लेके जाएं। Any quick questions on Balagha before before I move on?
Sir इसमें क्वेश्चन।
sir इसमें कराएंगे क्या आप बलागा में? मतलब थोड़ा सा आप हमें इसको इंट्रोडक्शन देंगे कि इसमें किस तरह से पढ़ाया जाएगा और क्या पढ़ाया जाएगा?
अच्छा अच्छा अच्छा, मैं ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूँ। बलागा जो है ना, ये जो टर्म है, it is not just for Arabic. आपने बलागा यबलुगु पढ़ा तो होगा ना, याद है आपको नसरा के पैटर्न पे बलागा यबलुगु और इसका मसदर बुलूग, यानी पहुंचना, कोई चीज यानी पहुंच, जो पहुंच जाती है वो तो क्या क्या पहुंच जाती है, यानी किसी कोई कलाम जो है उसका जो सही जो रिक्वायर्ड इम्पैक्ट है वो पहुंच जाए जिसको वो कलाम अदा किया जा रहा हो। तो पहुंचाने के बहुत से अंदाज होते हैं। पहला अंदाज तो ये होता है कि वो एक जुमले की सूरत में हो, उसका एक फहम हो, और उस जुमले को हम स्टडी करते हैं उसके सर्फ और नाहव के एतबार से, the rules of construction of words and sentences. अच्छा, अब ये होता है कि किसी भी लैंग्वेज को बेहतर अंदाज में आगे पहुंचाने के लिए उसके अंदर अल्फाज का चुनाव, यानी बहुत से अल्फाज होते हैं जो मिलते जुलते मानी के होते हैं, कौन सा लफ्ज इस्तेमाल किया जाए तो वो उस जगह पे उसका इम्पैक्ट देगा, वन। दूसरा, उसका ऑर्डर, किस ऑर्डर में सेंटेंसेस बनाए जाएं। जिस तरह आपने देखा है कि जो पहले आ जाए तो ताकीद बढ़ जाती है। Then अल्फाज के इटसेल्फ ऐसे सीगे हैं जो आपने पढ़े हैं जिनमें बलागत का इजहार होता है, इसमें मुबालगा फॉर एग्जांपल, सिफ्त मुशब्बा। So there are many ways to express that. और फिर आप ज़रबुल मसल यानी मेटाफोर्स और सिमिलीज के ज़रिए, इस्तिआरा और तशबीहात के ज़रिए बात को बेहतर एक्सप्लेन कर सकते हैं। अच्छा, अब आप सोचें कलाम वैसे ही बलीग है, और फिर अल्लाह ताला का कलाम है। The way अल्लाह ताला delivers it is the highest form of that बलागा। यानी फसाहत एक होती है जो सेंटेंस की कंस्ट्रक्शन में आती है कि साफ गोई से रूल्स के मुताबिक बात पहुंचाई, और बलागत ये होती है कि उसको उसके हद दर्जे तक इस अंदाज में बयान की जाए कि दूसरे के शख्स को ना सिर्फ समझ आए बल्कि उसका इम्पैक्ट उसको पड़े। तो this is general बलागा। बलागा के आगे तीन ब्रांचेस हैं, उनको तीन किस्म उलूम कहते हैं। उलूम अल-मानी है, और इसके अंदर एक है, एक मानी है, एक अलबदी, उसको किस किस हिसाब से आप खूबसूरती कैसे उसमें लाते हैं उसमें। और तीसरा कौन सा है शहजाद साहब? इल्मुल मानी, इल्मुल
इल्मुल बयान सर और इल्मुल बदी।
बयान, इल्मुल बयान। तो बयान किस अंदाज में किया जाए, माने के लिहाज से क्या, और बदी उसमें कैसे मोती जोड़े जाए जोड़े जाए। अब ये सारी जो साइंस है ना, ये चूंकि अरबी ज़बान है तो अरबी ज़बान से ही एक्सप्रेशंस दिए जाते हैं, तो अरबी ज़बान आना जो है वो ऑलमोस्ट ज़रूरी है। और फिर सोने पे सुहागा, जिन्होंने ये किताबें लिखी हैं उनकी अरबी बहुत मजबूत और बहुत मुस्तहकम थी, इन the sense कि उन्होंने जो अरबी के अल्फाज का चुनाव किया है टू एक्सप्लेन बलागा, वो भी बहुत आप कहें मुश्किल तो नहीं कहना चाहिए, ऑफ अ हाई लेवल इस्तेमाल किया। सो टिपिकली जो भी बलागा की किताब पढ़ता है साथ उसके उसकी शरह उसके पास होती है, यानी उर्दू में शरह हमारे पास होगी तो आप शरह को साथ देख कर समझ कर एक्सरसाइजेस करते हैं। तो मेरा ख्याल है फॉर टुडे बलागा का ये जो है, मतलब this is the next step. अगर आप पहले सर्फ पढ़ते हैं फिर नाहव पढ़ते हैं तो फिर आपने बलागा की तरफ जाना ही जाना है कभी ना कभी। क्या कुरान में ये इस्तेमाल है? इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। बल्कि मैं कोशिश करूंगा कि जब हम Surah Al Hajj शुरू करें तो इसमें हम बलागत के पॉइंट्स एड्रेस करने शुरू कर दें। कभी कभी हम करते भी हैं, लेकिन एज अ सब्जेक्ट भी इसको पढ़ना ज़रूरी है। तो मेरी सिस्टर का क्वेश्चन कुछ हद तक आंसर हो गया।
जी सर, जज़ाकल्लाह।
सिस्टर सीमा, आपका कोई क्वेश्चन हैंड रेज हुआ हुआ है आपका?
सर आपने कहा था कि आप कोई छोट क्वेश्चन अगर कोई करना चाहे तो उस हवाले से मैं पूछना चाह रही थी कि जैसे कि आपने बताया कि सर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब ने आपको कुछ स्लाइड्स भेजी हैं जो आप स्टडी करेंगे, तो आया अगर वो स्लाइड्स हो जाती हैं तो क्या वो आप पढ़ाएंगे और फिर वो ऑनलाइन भी होंगी?
जी जी, यही सब डिसाइड करना है हमने ना। ये इस हफ्ता भी एक हफ्ता हमने एक्सटेंड किया है कि सारे ऑप्शंस देखे जाएं। There are, मुझे किसी ने बताया बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं ऑनलाइन भी। क्या, क्या आप लोग, मतलब आप लोगों का
जी सर, हम लोग तो सर मैक्सिमम आपको पता है लोग हम लोग ऑनलाइन ही इंटरेस्टेड हैं।
जी क्वेश्चन ये है कि एक तो है ना कि होना क्या चाहिए। अगर हम अगर मुझे इसका जवाब पता होता तो फिर हम पोस्टपोन ना करते फॉर अ वीक वीक की पोस्टपोनमेंट इसलिए कि let's put our heads together and find out the best way to move forward. Open discussion है, आप इसको आज आज तक महदूद ना रखें, अगले चार पांच दिन तक। एक होता है मैं ये चाहता हूं कि ऐसे करूं, अग्रीड। एक ये है कि what is the most practical and best way to learn what we want to, तो उसको सामने रख कर
सर हमारे लिए तो फिर पॉसिबल ही नहीं है ना लर्न करना अगर ये ऑनलाइन नहीं होता, और हम करना जरूर चाहते हैं।
मैं, मैं देखिए मैं आपको बताऊं, मैं क्वेश्चन ये है कि ये मैं किसी मतलब अगर अगर ये फैसला होता है कि the best way to learn is physical और ऑनलाइन अलग अलग है तो अलग अलग क्लास करा देंगे।
ठीक
तीसरी बात ये है कि मुझे ये भी कहा गया कि जरूरत ही नहीं है पढ़ाने की, क्योंकि सब कुछ अवेलेबल है ऑनलाइन, हम खुद पढ़ लेंगे, ये भी एक ऑप्शन है।
ठीक है
मतलब ये सब ऑप्शंस हैं कि अगर आप लोग कहेंगे कि नहीं जी हमने हमने ये क्ला, ये पढ़ना है, हम तो शुरू करेंगे, चाहे पांच स्टूडेंट्स हों या दस हों, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर एक की रिक्वायरमेंट मीट हो जाए। सिस्टम इसको अंडरस्टैंड करें ना।
जी sir.
It is not my choice और ऑप्शन कि मैं मैं ये करूं। What is the what is best suited for everybody. जिस तरह इन ये टीचर ने कहा जी मैं नहीं पढ़ाऊंगा ऑनलाइन,
हम्म।
नहीं, तो हमने कहा ये होल्ड ऑन, हम जरा एक हफ्ता वेट करते हैं, ठीक है। मैंने ये नहीं कि क्लास शुरू कर दी, मैंने आप सब लोगों को सामने रखते हुए मैंने कहा अगर ऑनलाइन में अच्छी तरह से पढ़ाया जा सकता है तो let's look at that option, अगर I don't know, right. Ji sir Sadia, आपका क्वेश्चन कोई?
जी सर, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम।
सर मैं ये पूछ रही थी कि ये जो बलागा का कोर्स है इसके प्री रिक्विजिट्स क्या होंगे? मतलब is there any जो हमको अप्लाई होते?
इसके प्री इसकी प्रीरिक्विजिट्स हैं,
हाँ जी।
इसकी प्रीरिक्विजिट्स जो आप कर चुकी हैं, सर्फ और नहव, that's all you are
अच्छा, लेकिन one thing that I am confused with, आपने मेंशन किया कि जो इसका कोर्स बुक है that is in Arabic language ना, और वो Arabic में ही कराया जाता है।
right.
सो that अब अगर मैं अपने आप को उस जगह पे फिट इन करने की कोशिश करती हूँ तो I think कि मैं तो इतनी अच्छी नहीं हूँ अरबिक अंडरस्टैंड करने में। मेरे सामने कोई अरबी बोल रहा होगा, probably I might not be getting twenty thirty percent more than that. तो फिर हम अपने आप को किस तरह से आ, आ, मतलब हमने ये क्यू सी सिक्स तक पढ़ लिया, लेकिन हमारा जो मीडियम ऑफ टीचिंग रहा था it was not Arabic basic. Arabic context को तो हमने पढ़ा, लेकिन हमने उसको उर्दू के आ, उसमें पढ़ा है ना।
जो मीडियम मीडियम ठीक है ना?
जी सिस्टर, मुझे समझ आ गई आपके आपके क्वेश्चन की।
यस तो सर अरबी को हम कैसे कॉप अप करेंगे सर?
इसी देखिए, इसी को इसी को इसी क्वेश्चन के लिए तो हमने इसको एक हफ्ता डिले किया है। देखिए, इसकी इसकी शरह मौजूद है उर्दू में, राइट?
ओके
और मदारिस में जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, मदार मुझे बताया गया है कि उनकी भी अरबी स्ट्रांग नहीं होती। और बल्कि तो क्वेश्चन ये है कि क्या ये, मेरा पहला क्वेश्चन था, क्या ये पढ़ा जा सकता है ऐसे स्टूडेंट से जिनकी अरबी कमजोर है, या ज़ाहिर बात है अरबिक लैंग्वेज तो नहीं पढ़ी। तो टीचर ने कहा यस किया जा सकता है, मेहनत ज्यादा रिक्वायर्ड है। हमने कोर्स को छह महीने पे ले गए हैं जो कि तीन चार महीने में हो सकता है, एक आध तरीका कारी है। देखिए, इसका तरीका ये नहीं है कि मैं करूँ ना, अगर आपने कुरान को अंडरस्टैंड करने में नेक्स्ट स्टेप पे जाना है तो बलागा पढ़नी ही पढ़नी है, चाहे उर्दू में पढ़ें, अरबी में पढ़ें, इसी तरह से पढ़ें।
ओके ठीक है।
सो सो क्वेश्चन ये है कि हम कहेंगे आप ट्राई करें, if you can not manage it आप इसको छोड़ के अरबिक का कोर्स पहले करें, वो भी तो हम स्टार्ट करा रहे हैं। कुछ लोगों ने अरबिक का कोर्स किया है, जिन जिसने अरबिक का कोर्स किया है यहाँ पे, वो सब के सब एलिजिबल है और उनको लेनी चाहिए, राइट सर सादिया, ठीक है ना
ठीक है। Yes yes thank you sir. Ji ji sir.
जी? रियाज भाई आप क्या कहते हैं?
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर जी।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।
आ, सर जी मैं तो पहला ये कहना चाहता हूँ कि अगर रमज़ान के, क्योंकि रमज़ान में इसमें हम ब्रेक लेंगे या रमज़ान में कंटिन्यू रहेगा ये कोर्स?
रमज़ान में ब्रेक होगी क्लास की, लेकिन पर्सनल स्टडी जो है ना वो आप लोग बरकरार रख सकते हैं।
तो सर अगर हम रमज़ान के बाद इसको शुरू करें और ये जो रमज़ान से पहले का टाइम है इसमें अगर शहजाद साहब कोई पंद्रह एक दिन का अरबिक ग्रामर का एक कोर्स जो है रिफ्रेशर कोर्स सबको करा दें ताकि जो दोस्त हिम्मत नहीं कर रहे।
नहीं नहीं, ये इस तरह नहीं है, इस तरह का नहीं है। ऐसी ये ऐसी अरबिक आपको नहीं चाहिए कि पंद्रह के अरबिक कोर्स करके आप बलागा कोर्स में चले जाएं। You have to take, देखिए होगा ये कि चूंकि वो अरबिक लैंग्वेज में लिखी हुई है ना, तो हम अरबी में पढ़ेंगे तो साथ उसकी शरह उर्दू में अवेलेबल है, राइट? तो उर्दू में उसको पढ़ लेंगे।
सही
प्रॉपर प्रॉपर कोर्स अरबी का जो है वो कम से कम तीन चार पाँच छह महीने का होगा। मेरी सजेशन ये है कि बलागा में एंटर कर लें, देख लें, और अगर नहीं कोप कर सकते, यही तो फिर हम उसको पोस्टपोन कर दें और छोटी क्लास रखें। मुझे मुझे टीचर ने ये बताया कि जिसने सर्फ और नाव का एक एक कोर्स पढ़ा है वो बिल्कुल बलागा का कोर्स ले सकते हैं, लेकिन पढ़ाने का अंदाज जो है ना वो अरबी बुक से पढ़ाया जाता है। This is the format. अब मैंने डॉक्टर अब्दुल अजीज की स्लाइड्स नहीं देखी, वो मैं स्लाइड्स आज देख लूंगा, तो उन्होंने मुझे कहा है कि जी हमने आसान तरीके से इसको बयान किया, तो maybe solution is already at hand, right?
सही
So इसलिए इसको इसलिए एक हफ्ता लिया है ना।
इंशाल्लाह। और
तो जी जी
ठीक है सर।
अल्लाह से।
सर फिजिकल क्लासेस ज़्यादा बेहतर होती हैं, उसमें लर्निंग जो है ना वो कंपैरेटिवली ज़्यादा बेहतर होती है कि आपके जो क्लासमेट्स होते हैं उनसे भी आप जो है ना काफ़ी चीज़ें लर्न करते हैं।
राइट हम हम दोनों दोनों चीजें सोच रहे हैं, दोनों चीजें सोच रहे हैं। मतलब है, तो बाकी लोग अपने माइक्स ऑफ कर लें प्लीज। तो रियाज भाई, हम दोनों चीजें देखेंगे। एक तो ये कि अरबिक कोर्स जब भी ऑफर उसको ले लेगा तो आपको हेल्प करेगा ही करेगा। दूसरा, हम नेक्स्ट इस सैटरडे को नहीं, अगले सैटरडे को हम एक क्लास इंट्रोडक्टरी करेंगे इंशाल्लाह, which would mean हमें हमें पता हमें पता तो चल जाएगा ना वेयर do we stand.
इंशाल्लाह। इंशाल्लाह सर, मैं विलिंग हूँ इंशाल्लाह।
और इतने अरसे में मैं वो
जी सर, मैं और मेरी सिस्टर हम दोनों विलिंग हैं सर इंशाल्लाह।
ठीक है। दूसरा ये है कि हमें हम और ऑप्शंस भी देख लेंगे, ऑनलाइन वाले ऑप्शंस भी देख लेंगे, और जो डॉक्टर साहब ने स्लाइड्स भेजी है उनको भी देख लेंगे। पर्सनली मेरा ख्याल है ऑनलाइन पढ़ाया जा सकता है।
इंशाल्लाह।
Okay, if if you want my opinion, online पढ़ाया जा सकता है अगर हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ें तो। लेकिन ये है कि लेट्स let's hold this thought for a week.
बिल्कुल सही फरमा रहे हैं।
जी मकबूल जी मकबूल भाई, वही
इंशाल्लाह सर, जज़ाकल्लाह सर।
बस सर वही क्योंकि अब मुझे याद है कि हम क्यू सी वन से लेके क्यू सी सिक्स और क्यू सी सेवन में भी अभी सूरह अंबिया हमने ख़त्म की है। तो फॉर्मेट <clears throat> मेरा ख्याल में वो डॉक्टर साहब वाला जो है अब्दुल रहीम अब्दुल अजीज़ साहब का, उसी की आदत पड़ गई हमें, नंबर एक, ठीक है। और जैसे आपने भी अभी फरमाया है कि वो फॉर्मेट इन हैंड तो है हमारे पास, और फिर ये है कि उन्होंने ख़ास बात की जो आपने हमें बताई कि आम आदमी को सामने रखते हुए वो हमने किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल वही करना चाहिए।
जी
Thank you very much.
let's let's उसको एवेल्युएट करते हैं ना, तो हम एक हफ्ता हमारे पास है इसमें।
जी बिल्कुल सर, thank you.
जी जिया भाई, आ, आपकी सजेशन तो क्या हम वेट कर रहे हैं, क्योंकि आपने हमसे शेयर की थी दुरूसुल लुगा की स्लाइड्स।
सर मैं ये कह रहा था कि ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जो जून में कोर्स हुआ था डॉक्टर साहब ने करवाया था कि बलागत का ये उसी तर्ज के ऊपर होगा या मतलब कुछ डिफरेंट करेंगे इस दफ़ा?
मैंने वो वाला देखा नहीं था, लेकिन उन्होंने आज ही मुझे बताया कि उन्होंने कोई नई स्लाइड्स जो कि उन्होंने मुझे लिंक भेजा है कि आप इन स्लाइड्स कहते हैं कुछ तो मेरे हमारे उसमें पड़ी हुई हैं इनकी वेबसाइट पे, लेकिन उन्होंने कुछ एडिशनल मटेरियल मुझे भेजा है, वो शाम को ही मुझे मिला है, वो मैं चेक करूंगा तो आपसे फिर शेयर करूँ।
जी सर आ,
बल्कि उनके अभी भी मैसेजेस आ रहे हैं इस वक्त भी मुझे एज I speak.
जी सर अच्छा आ, हम हम आप ही ने शायद इनवाइट किया था हमें उसके लिए, तो मैंने वो अटेंड किया था कोर्स।
तो नहीं, मैंने किया था, आपने
ये ट्वेंटी आवर्स का एक कोर्स, जी सर ट्वेंटी आवर्स का एक कोर्स था, ये बलागत के ऊपर किया था, ये दारुल उलूम जो है इंडिया का दारुल इंडिया का जी उन्होंने खुर्शीद अनवर साहब खुर्शीद अनवर साहब थे उन्होंने करवाया था और मेरे पास की स्लाइड्स भी हैं जो मतलब मैंने मैंने अपने उसके लिए की थी और मेरा ख्याल है काफ़ी था तकरीबन ट्वेंटी आवर ट्वेंटी डेज़ का ट्वेंटी आवर्स का कोर्स था ये जो हमने किया था और मतलब था तो बहुत इंफॉर्मेटिव लेकिन ये सर क्योंकि अरबी के इतना ज़्यादा शऊर नहीं था हम लोगों को तो मतलब मेरा ख्याल है काफ़ी ऊपर से गुजर गया हमारे लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी उससे फ़ायदा हुआ।
इंडिया से था, इंडिया था, बिल्कुल वही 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 एग्जैक्टली।
मतलब उससे कम से कम ये पता चला कि क्या हम बात क्या कर रहे हैं इसकी और अल्लाह ताला ने इसको कितनी ज़्यादा उसमें उसमें जो उन्होंने जो मिसालें दी थी उससे ये पता चला था कि मतलब एक एक चीज़ में कितनी वसअत है जो हम समझते हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
ठीक, चलिए, I agree, I agree with you. तो डॉक्टर रक्षंदा ने शेयर भी कर दी है स्लाइड्स, तो thank you. I think we are getting closer to a solution.
Ji sir इंशाअल्लाह।
जी ठीक हो गया। किसी और का कोई और कमेंट? तो बलागा का हमने कवर कर ली इन, इन डेप्थ। तो लेट्स स्टार्ट विद कि क्यूसी सिक्स का जो, जो क्विज हुआ था और उसका रिजल्ट अनाउंस मैं करना चाह रहा हूँ कि माशाल्लाह आप लोगों ने जिन्होंने तीनों क्विज, हमारे तीन क्विज हुए थे क्यूसी सिक्स में, और वो तीन क्विज जो हैं जिन्होंने किए तीनों, उन, उन, उन सब के जो है ना अबव सेवेंटी परसेंट तकरीबन मार्क्स हैं, मोस्ट प्रॉब्लम मतलब नाइन्टी परसेंट में से। तो जिन्होंने अपने क्विजेस नहीं किए थे, जाहिर बात है, तो उनका, उनका रिजल्ट जो है ना वो इनकम्प्लीट है, तो उनको मैं डिस्कस फिर नहीं कर रहा, मैं सिर्फ वही डिस्कस करने लगा हूँ जिन्होंने कंप्लीट किए हैं। बाकी लोग अपना कंप्लीट कर सकते हैं। जैसा मैं देख रहा हूँ कि रियाज भाई ने क्विज नंबर टू दिया ही नहीं है, बाव-, उसके बावजूद उनके परसेंटेज एटी के करीब करीब है, लेकिन उन्होंने दिया ही नहीं है। तो जिन्होंने तीनों, तीनों दिए हैं क्विजेस, उसमें जेंट्स साइड पर जो टॉप सिक्स पोजीशंस हैं वो मैं अनाउंस कर देता हूँ। मोहम्मद याकूब साहब, उसके बाद मतलब नंबर सिक्स, फिर मोहम्मद सुलेमान, वो भी लेट एटीज़ में, रियाज अहमद चौधरी साहब एटी सेवन, और नाइन्टी प्लस एक्सेलेंस में हबीबुर रहमान साहब, वेरी इंप्रेसिव। हमारे साथ हैं आज हबीबुर रहमान साहब?
जी sir, thank you very much sir, मैं सुन रहा हूँ सर, thank you, शुक्रिया sir.
और आपने, आपने कमाल कर दिया, नाइन्टी वन परसेंट माशाल्लाह।
Thank you sir, thank you sir. Sir ये आप आपकी वजह से सर सारा।
बाकी जो है नहीं सर, आपने, आपने मेहनत की, अब आप जि-, जिनके नंबर नाइन्टी से ऊपर है ना, उन्होंने बाकियों को मेंटोर करना है इंशाल्लाह।
Thank you. Okay sir, thank you, we are ready sir.
You are welcome. और ऑब्वियसली कर्नल साहब, कर्नल अब्दुल कुद्दूस चौधरी साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब, मेरे ख्याल आपस में जिसे कहते हैं वेरी क्लोज बडीज हैं, इतने करीब हैं कि दोनों का एग्जैक्टली एक जितने नंबर आए हैं, दोनों फर्स्ट हैं 96.2% पे।
Thank you sir.
तो तो माशाल्लाह आप लोगों ने बड़ी मेहनत की। और मैं यहाँ मेंशन करना चाहता हूँ जिन्होंने जिनका रिजल्ट दो सिर्फ दो दो क्विज देने के बाद भी एटी परसेंट था, जिस तरह रियाज भाई हैं और आ, हाँ जिस तरह जुबैर इस्लाम साहब ने भी फाइनल क्विज कोई नहीं दिया और इस तरह और भी कुछ लोग हैं, but anyways everybody has performed well. और लेडीज साइड पर सिचुएशन इज इवन बेटर, जिनके जिन्होंने अब तीन क्विज दिए उनसे मैं बात कर रहा हूँ। उनमें sister Lubna, sister Rishi, sister Humaira, sister Gulnaz, sister Parveen, ये तमाम की तमाम जो है ना एट्टी परसेंट यानी एटीज़ में इनके मार्क्स हैं और नाइन्टी प्लस में एक्सेलेंस में हैं sister Nusrat Zahid, sister Shabnam Nawaz, sister Sana Rehan, sister Kausar Shaheen, sister Sadia और सिस्टर तमकीन माशाल्लाह टॉप पे एट 95 परसेंट। हमारे साथ है सिस्टर तमकीन आज? आज नहीं।
जी सर।
अच्छा, आपने सिस्टर बाद में शुरू किया था जहां तक मुझे याद पड़ता है। सो
जी, मैंने जिस दिन फर्स्ट क्विज था उस दिन एंट्री की थी, फर्स्ट क्विज वाले दिन क्विज ही दिया था आके डायरेक्ट।
अच्छा अच्छा, माशाल्लाह, एक्सेलेंट। सो आप, आप लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया तो तो ये तो आप और दूसरा शहजाद साहब, हमने सर्टिफिकेट्स जो है ना पिछली क्यू सिक्स क्लास को भी नहीं दिए थे, तो वो भी
जज़ाकल्लाह।
जी सर।
आपने देने, इनको इकट्ठा जो है इनके लिए एक दिन हम रख सकते हैं अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन का।
जी सर।
तो ये बात भी क्लियर होगी। नेक्स्ट मैं ब्रीफली डिस्कस करना चाहता हूँ QC7 वाले जो है ना स्टूडेंट्स के उनका क्विज हुआ था और कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो थोड़े से नाराज से नाला हैं, तो उनको कैसे खुश किया जाए शहजाद साहब?
सर नाराज नहीं है वो, अपने नतीजों से फिक्रमंद है सर।
फिक्रमंद है, उनकी उनकी फिक्र दूर कर देते हैं, ऐसे करते हैं दोबारा क्विज कर लेते हैं।
ये बहुत बेहतरीन आइडिया है सर। <laughs> एक और क्विज कर इसी तरह कर।
नहीं नहीं प्लीज ये ना कीजिएगा, ये ना कीजिएगा।
ये तो <laughs> मुझे लगता है ये बात पसंद नहीं आई। एक एक, एक
सर ये राजी करने वाली बात तो नहीं है ना कि दूसरा कोई दूसरा।
आ, मैं, मैंने ये सुनना था, I wanted that कोई तो अपना गुबार निकाले ना। आप you know खुल के तनकीद आप कर सकते हैं। पहली बात तो ये मैं तनकीद को बुरा नहीं मानता, अगरचे लोग समझते हैं कि आपका जो है ना पत्नी बातों में खौफ है या हैबत है या पत्नी स्टाइल नहीं है या मैं I can't come across as not wanting to make it difficult for anybody. Ji sister Nagma, आप कुछ कहना चाह रही हैं?
जी क्विज से हमें सब एग्री करेंगे, उस तरह शिकायत नहीं है। शहजाद साहब के क्विज इतनी मेहनत से बने हुए होते हैं कि हम क्विज से बहुत सीखते हैं, लेकिन वो हमारी आदतें खराब हो गई हैं असल में कि कुछ एक्सपेक्टेशंस ऐसी होती हैं, लेकिन दोबारा ना लीजिएगा, ये बहुत कंसेप्चुअल क्विज होते हैं, बहुत मेहनत लगती है उनको समझ के करने में और बहुत अच्छा भी लगता है। तो we don't mind making a few mistakes, we learn from those mistakes, हम लर्न करते हैं बहुत।
एक्चुअली सिस्टर पहली बात तो ये है ना, पहली बात तो ये है कि सिस्टर कि आपने ना शहजाद साहब को मुबर्रा करें इस क्विज से, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस क्विज की मेरे पे है। अनफॉर्चुनेटली वो क्विज मैंने बनाया था, तो so very sorry about that कि maybe I was not in line with the actual difficulty level.
नहीं नहीं, फिर फिर then the praise should be shared because it was a very good quiz.
तो
हमें हमें वो चैलेंज मिला है बहुत जो है बहुत।
अच्छा नहीं नहीं उसको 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 जो हमने दोबारा गौर से मैंने शहजाद साहब ने देखा है तो मेरे हमारे कमेंट्स ये हैं कि हम ये देखें कि अगर half more than half students ने अगर सही किया हुआ है क्वेश्चन तो उस पर तो कोई कमेंट है ही नहीं ना। अगर मोर देन अगर मोर देन हाफ ने किसी क्वेश्चन को गलत किया है तो फिर उसको हम स्टडी करें कि आखिर ऐसा क्या हुआ है। Is that a fair way? Sister Nagma, आपका क्या ख्याल है?
जी, उसमें थोड़ी सी कुछ क्वेश्चंस पे यही मुझे भी लगा कि अगर किया है तो वहां पे मेरा ख्याल है कि उनके नॉलेज या कॉन्सेप्ट्स का मसला नहीं था, वहां पे वो क्विज की जो उस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थोड़ी सब्जेक्टिविटी थी, तो उसमें एक से ज्यादा आंसर्स या मतलब कि थोड़ी सी एम्बिग्विटी फिर आ जाती है।
तो उसी उसी को मैं डिस्कस नहीं, मैं उसी को डिस्कस मैं आपसे डिस्कस करता हूँ वो चंद क्वेश्चंस जिनमें मेजॉरिटी ने गलत चूज किया।
ये थोड़ी सी कुछ क्वेश्चन था। बिल्कुल ठीक है,
Okay, we'll just take five minutes और टेन मिनट्स मैक्सिमम this के क्वेश्चन में टोटल 46 स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया।
बिल्कुल सही है। जी ठीक।
अब 46 में जाहिर बात है कुछ एडवांस स्टूडेंट्स थे, कुछ जूनियर्स थे, सबका एक लेवल तो नहीं था। तो 46 में से अगर 23 एंड अबव ने सही आंसर किया तो फिर उसको तो मैं डिस्कस ही नहीं कर रहा क्वेश्चन को, राइट। अगर किसी के क्वेश्चन में लेस देन 23 ने इसको करेक्ट किया, वो हाँ, लेस देन 23 ने करेक्ट किया तो फिर मैं चेक करना चाह रहा हूँ उसमें क्या हुआ। तो उसमें चंद क्वेश्चन है। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर, ये तो पीछे से चल पड़े आप, क्वेश्चन नंबर टू जिसमें कहा गया सूरत अंबिया के मुतालिक बताएं कि इसमें इसमें बात की गई है तमाम अंबिया एक ही पैगाम लेकर आए, तमाम अंबिया बशर थे सिवाय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, मरकज़ी मज़ामीन, रसालत, आखिरत, अखलाकियात, और ये सूरह नज़ूल के एतबार से ट्वेंटी वन है।
इसमें 26 लोगों ने, बल्कि 28 ने गलत ऑप्शन चूज किया। I was really worried कि इस क्वेश्चन में what went wrong. तो मैं आपके सामने रखता हूं कि ये सूरह नुज़ूल के एतबार से 21 नहीं है, लेकिन मुसहफ के लिहाज से 21 है। और ये हम स्टार्ट में देखते हैं, पहली चीज यही डिस्कस करते हैं, पहले दिन ही ये बात करते हैं। तो मेरा पर्सनल आइडिया ये है कि ये this was a fair question, अगरचे 28 people got it wrong. Sister Nagma, हम आपको बना रहे हैं जज, what do you think?
Yes sir.
क्या क्या ये क्वेश्चन, या सिस्टर सीमा, क्या ये क्वेश्चन फेयर था?
सर बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, हालांकि ये मेरा भी गलत था, बट I learn कि मुझे देखना चाहिए थे कि वो तरतीब के नहीं बल्कि नज़ूल के लिहाज से पूछे, तो वो हमारी गलती थी।
तो तो इस क्वेश्चन को मैंने एग्जेम्प्ट नहीं किया, राइट?
बिल्कुल नहीं करना सही है सर, ये सही है।
अच्छा अच्छा, अब और
जी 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 सही है, सही है, क्योंकि जब आप शुरू करते हैं ये इंफॉर्मेशन बिल्कुल शुरू में आती है and maybe we don't pay attention to it, now we will be doing it.
मैंने
अब हम इस चीज को इंपॉर्टेंस देंगे।
राइट, अच्छा, दूसरा मैंने देखा कि क्वेश्चन नंबर थ्री में 23 के करेक्ट थे, 23 के रॉन्ग थे, 50-50 था। लेकिन ये क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। ये क्वेश्चन है सूरतुल अंबिया की रोशनी में मंदरजा ज़ैल में से कौन सा ऑप्शन दुरुस्त है। इसका मतलब यह है कि आंसर्स तो बहुत सारे होंगे, लेकिन एक ऑप्शन ऐसा होगा जो बेहतरीन उस पर सेलेक्ट हो सकता होगा। तो इसमें जो इशू ये आया है कि पहला पहला आंसर था आज के इंसानों के लिए कुरान मुआजिज़ा है और मोहलत मौत तक है। हर जिंदा, नंबर बी, हर जिंदा चीज पानी से बनाई गई है। लोगों की आजमाइश आसूदगी और सख्ती दोनों से ली जाती है। इंसान की फितरत में जल्दबाजी है। ऑल ऑफ the above. फिर नीचे था सिर्फ answer B and D correct है, हर चीज पानी से बनाई गई है, इंसान की फितरत में जल्दी है। और लास्ट ऑप्शन था कि ए बी एंड डी, यानी कुरान मुआजिज़ा भी है, मोहलत है मौत तक, और हर जिंदा चीज बनाई गई है पानी से, और डी था इंसान की फितरत में जल्दबाजी है। तो करेक्ट आंसर जो था वो था all of the above, meaning A B C D. अच्छा, अब मैंने इसको स्टडी किया तो मैंने कहा इसमें प्रॉब्लम क्या आया है। So I ask some students किधर इशू किधर है। तो एक इशू ये है कि जब आप मल्टीपल चॉइस आंसर करते हैं क्वेश्चंस, तो there is something called कि आप जो है एक मेथडोलॉजी यूज करें कि आप उस आंसर को निकाल दें, यानी use the method of elimination. Sister Nagma, आपको ये पता है एलिमिनेशन का मेथड क्या होता है कि कौन सा कौन सा जवाब हो नहीं सकता,
जी जी बिल्कुल, एंड जो जो पॉसिबिलिटी बिल्कुल नहीं है, जो बिल्कुल नहीं है उसको आप निकालते जाएं, बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल।
निकाल दें। अच्छा, अब उस तरह से देखा जाए तो इन इन चारों में ऑप्शन में से पहला ऑप्शन जो था वो चैलेंजिंग था, बाकी तीन ऑप्शंस बिल्कुल सूरा के अंदर दिए गए हैं। इसलिए मैं पहले बी सी डी की बात करता हूँ। हर चीज पानी से बनाई गई, हर जिंदा चीज, ये आयत मौजूद है, डिस्कस की थी अब, करेक्ट।
जी मौजूद है, ये मौजूद है।
लोगों की आजमाइश आसूदगी और सख्ती दोनों से ली जाती है। किसी ने कहा जी ये तो कहीं नहीं लिखा हुआ, तो आप आयत नंबर थर्टी फाइव अगर देखें, आ,
ये भी है sir.
Can I say something about this? मुझे इस पे रिजर्वेशन है इस टर्म पे, आसूदगी और सख्ती, क्योंकि मैंने थोड़ा सा इसको मिसअंडरस्टैंड किया।
बताइए बताइए। हाँ
वो खैर शर का उसमें आया हुआ है, लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ है ना अरबी के, तो मुझे मुझे थोड़ा सा जहन में ये आया, मैंने इसलिए इसको निगेट कर दिया, एलिमिनेट कर दिया, क्योंकि मुझे ये लगा कि अरबिक इतनी स्पेसिफिक लैंग्वेज है कि अगर सख्ती का सख्ती का जो अरबी लफ्ज है वहां मौजूद नहीं है, शर है अगर, तो वो सख्ती को वो नहीं करता।
जी जी हाँ।
मैं I I was overthinking it, तो मैंने सोचा कि ये तो नहीं है, इसको निकाल दो।
लोगों लोगों अ, अ, देखिए, अच्छा ये, अच्छा ये जो मैंने लिखा है ना, ये ये डायरेक्ट मैंने किसी मुफस्सिर को यहाँ कॉपी करके लिखा है, ठीक है, कि इसका मतलब है कि आजमाइश को आसूदगी और सख्ती जो है ना समझा जाता है।
That is how I thought.
सो the question is कि क्या ये टर्म्स आसूदगी भलाई के लिए इस्तेमाल की जा सकती है और सख्ती जो है वो शर के लिए इस्तेमाल की जा सकती है? So this becomes a question of, अगर ये ना हो, मतलब अगर आप अभी भी फील करते हैं you can you can directly discuss कि जी ये ऑप्शन है या नहीं, आयत तो है। जी डॉक्टर अक्षंदा आप कुछ कहना चाहती हैं?
हाँ नहीं सर, मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये ये अल्फाज तालीमुल कुरान में तर्जुमे में मौजूद हैं और मेरा ये इसीलिए ठीक हो गया कि मैंने एक दिन पहले ही ये आयात पढ़ी थी, तो ये जो आयात का तर्जुमा उसमें लिखा है और हम तुम लोगों को सख्ती और आसूदगी में आजमाइश के तौर पर मुब्तला करते हैं।
मौजूद है लेकिन चलिए ऐसे सुना आप बताइए आप ये अब
तो ये बस मुझे जी, तो वो मुझे याद था तो मैंने इसको कर दिया।
ठीक हो, सही है, thank you. क्योंकि वही है कि लफ्ज ब लफ्ज ट्रांसलेशन जाहिर है याद नहीं होगी, मैंने मुसहफ खोला उस वक्त और ये खैर शर का मुझे मिला, सही है।
अच्छा
वन लर्न्स, आप कह रहे
नहीं क्वेश्चन नहीं क्वेश्चन क्वेश्चन ये है कि कि अगर मैंने मैं, अगर मैंने खुद ट्रांसलेशन की होती तो मुझे बड़ी सख्त दिक्कत होती, मुश्किल होती कि भाई आपने ये कैसे ट्रांसलेट कर दिया आसूदगी और सख्ती, और मैं
बिल्कुल सही, सही।
जी
अपना आप को जस्टिफाई कर रहा था मैंने कहाँ ये पढ़ा है। Doctor Rakshanda came to the rescue कि यहाँ से पढ़ा है।
जी जी ये
तो अगर ये मैं कोई और अल्फाज यूज करता तो वाकई ही you could debate कि जी आप तो कोई मुफस्सिर नहीं है, आपने ऐसा क्यों ये वर्ड यूज किया जो कि, लेकिन लेकिन I am glad कि ये अल्फाज मौजूद हैं, तो इसलिए it's not an unfair question from that perspective. तो अगर ये दुरुस्त हो गया तो अब उसके बाद अगर आपको पता चल गया कि बी, सी और डी स्ट्रेट अवे दुरुस्त है, तो फिर एक ही ऑप्शन ऐसा बचता है जो इसका आंसर हो सकता है, वो ई है।
और बी सी एंड डी तो ऑप्शन था ही नहीं, इसलिए वो तो वैसे ही निकल गया।
आई नहीं, निकल गया, तो इसमें और ऑप्शन कोई रहता ही नहीं है, राइट। तो लेकिन ये कि 23 लोगों का ये, ये मिस्टेक हुई है।
तो ऑब्वियसली मतलब है अगर ये आप समझते हैं अभी भी अनफेयर है तो हम इसको एग्जेम्प्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं अपना आपको आइडिया बता रहा हूँ कि ये उस कैटेगरी में नहीं आता। नेक्स्ट आगे चलें तो let's
excuse me sir, Quran मुआजिज़ा है, ये मुझे कहीं समझ में नहीं आया कि इन अल्फाज।
जी जी।
अब जैसे डॉक्टर रक्षंदा ने कहा क्योंकि तालीमुल कुरान का सिपारा जो है वो तो हमारे कोर्स में है, वी हैव टू उस उस ट्रांसलेशन से हमें गुजरना चाहिए। लेकिन जहाँ तक तफसीर का ताल्लुक है सर, वो तो खैर बहुत मुख्तलिफ।
अच्छा मैं सिस्टम आपने मेरा पूरा जवाब नहीं सुना। मैंने कहा पहले वाले को आप छोड़ दें, अगर बी सी डी सही हो गया तो there is no other option but to select that. Elimination में अगर बी सी और डी आपको पता चल गया दुरुस्त है, ए आपको नहीं पता क्या है, तो क्या कोई और आंसर आप सिलेक्ट कर सकती हैं नीचे से?
ओके
देखें गौर करें।
जी, आप सही कह रहे हैं, लेकिन बस हमने क्योंकि ये ये भी छोड़ दिया था लोगों की, वो तो हमारी गलती थी, ठीक है, फिर यही रहेगा।
तो अगर अगर वो सही, अगर आप उसको सही कर लेते बी सी डी
नहीं, आखिरी
ठीक है सर,
डॉक्टर रक्षंदा कह रही, लेकिन देखिए तो इसलिए मैंने इसको जो है ना एग्जाम्प्ट नहीं किया, अदरवाइज मैंने अभी छोड़ा आपके ऊपर।
it's okay.
अच्छा उसके बाद
इसे एंड में आखिरी आयात में था ना कि मोहलत तक फायदा उठाते हो, तो वही हो गया ना, मोहलत मौत तक है।
इला वो उसमें है इलाहीन, मुझे याद नहीं आ रहा, इलाहीन कुछ है और, और ये
जी बिल्कुल, आखिर में ना व इन अदरी लाल्लाहु फितनतुल लकुम व मताउन इलाही, तो बात तो वही है ना कि
इलाहीन। अच्छा एक और एक और बात मैं बताऊं, सीमा ने पॉइंट आउट किया, ये ओपन बुक से मुराद ये कि आप उसको मुसहफ को कंसल्ट कर सकते हैं क्विज के अंदर। I hope you know that.
जी जी हमने किया था, मैंने किया इसीलिए मैं बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ करना भी करना भी चाहिए, करना भी चाहिए। अच्छा उसके बाद क्वेश्चन नंबर नंबर टेन, इस पर जो है ना ऑल्दो ट्वेंटी सिक्स ने इसको सही जवाब लिखा, यानी मेजॉरिटी ने सही लिखा, लेकिन जिनका सही नहीं था उनकी तरफ से ऑपोजिशन थी कि ये वाला इस तरह का जो है ना हमने मुरक्कब देखा नहीं है। तो मैं एक्सप्लेन भी कर देता हूँ और फिर अगर आप कहेंगे तो मैंने इसको ऑलरेडी एग्जाम्प्ट भी कर दिया है बिकॉज ऑफ द प्रेशर. वो क्या है जी? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलक़द कतबना फ़िज़ ज़बूरी मिन बअद ज़िक्री अन्नल अर्द यरिसुहा इबादियस सालिहून। इस आयत में, सॉरी ये वाला नहीं है, इस ये ये क्यों गलत किया लोगों ने? अन्ना की खबर क्या है? अन्ना की खबर तो स्ट्रेट अवे नजर आ रही है कि अगर अल अर्द जो है इस्मु इन्ना है, यरिसु जो है उसके बाद जो पूरा ये जुमला जुमला फेली है ये इसकी खबर है।
तो
लेकिन जी जुमला फेलिया का तो उसमें कोई ऑप्शन नहीं था।
ना ना मैं लिखा ही नहीं यरिसुहा लिख दिया ना जुमला फेलिया ही है ना ये वाला यरिसुहा।
तो ये जी जी जहाँ
तो इसमें इसमें आंसर इसमें आंसर जो है ना मैं, मैं जानना चाहता हूँ कि लोगों ने ज्यादातर ने लिखा है असौलिहून इसका जवाब है क्या सौलिहून
जी क्योंकि मैंने एक जगह पढ़ा था कि वो सालिहुन वो मेरे ख्याल में उन्होंने पूरा जो, जो जितना तीनों लफ्ज जो थे उनको इकट्ठा ही करके उन्होंने मतलब उसने उन्होंने खास सालिहुन के नीचे लिखा हुआ था कि ये इन्ना की खबर है। इसलिए मैंने क्योंकि वो अराब की एक किताब है उसमें उन्होंने सालिहुन इसको लिखा हुआ था।
नहीं हो नहीं सकता ना आप खुद देखिए ना असौलिहून क्या खबर हो सकती है? असौलिहून
उसको ट्रांसलेट करें सेंटेंस को।
हाँ तो तो नहीं बनते ना इबादी सौलिहून ये इबाद की या इबादी की सिफत तो बन सकती है लेकिन अल अर्द का ये आ, कैसे अच्छा मुझे मुझे शहजाद साहब आप जरा बताएं मैं भी मुझे समझने में दिक्कत हो रही हो कि इसमें
सर वो जैसे डॉक्टर रक्षंदा भी कह रही है ना कि ट्रांसलेशन पर अगर थोड़ा सा भी हम कंसंट्रेट करते तो ये कंफ्यूजन ना पैदा हो, सिर्फ उस रफा को।
तो ये एक एक क्वेश्चन के अंदर इश्यू आया यहाँ पे। तो आ, अच्छा नेक्स्ट हमने एग्जेम्प्ट कर दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन को वो है हाँ वो ये वाला था ना एग्जेम्प्ट किया है कि इबादी सौलिहून जो है ये कौन सा मुरक्कब है। अच्छा अब क्वेश्चन ये है कि अगर हम प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन से ही जाएं तो मुरक्कब इजाफी तो ये नहीं हो सकता ना, ये पूरा मुरक्कब है। अच्छा पहला क्वेश्चन ये है कि क्या एक मुरक्कब में दो से ज्यादा अल्फाज हो सकते हैं? जी सिस्टर सीमा।
एक्सक्यूज मी सर, एक पीछे क्वेश्चन रह गया है कि सूरह अंबिया में मुदर्जा ज़ैल में से किस नबी की दुआ का तज़किरा नहीं आया?
कौन सा?
तो इसमें दिया
उसको हमने ठीक उसको उसको हमने उसको ठीक कर दिया हमने। उसकी वजह ये थी कि उसमें आ, आंसर था सुलेम आ, ये ये कौन सा था, तज़किरा नहीं आया उसमें
सुलेमान, बी ऑप्शन।
सर ये वो था सुलेमान और इब्राहिम दोनों का तज़किरा था, तो दोनों जी जी जी।
उसमें तो दो, तो दोनों को तो दोनों को हमने करेक्ट कर दिया ना, दोनों को करेक्ट कर दिया, उसमें इशू कोई नहीं रहा सेम वो दोनों करेक्ट कर दिए।
हमारा उस पर गलत था ना, इसलिए मैंने पूछा।
नहीं उस उस वक्त उस वक्त ये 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 कट एंड पेस्ट की गलती है। शहजाद साहब इसको ऑन करते हैं, ऊपर वाले को नीचे पेस्ट करने के बाद उसमें चेंज करना था तो वो चेंज करना भूल गए थे, तो it's not a big mistake, दोनों को ठीक कर दिया तो सीमा दोनों हो गए सही, तो you probably gained a mark over there. अच्छा इसको इबादी सौलिहून को हम कह रहे हैं कि ये
इसकी अल्हम्द।
जी अल कौन सा?
माइक ऑफ हो गया सिस्टर सीमा का।
कुछ कहा था?
जी सर, मैं कह रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने हमें ये कॉन्सेप्ट दे दिया है कि मार्क्स की हरगिज कोई बात नहीं है, बस हम आगे के लिए लर्न करना चाहते हैं।
करेक्ट करेक्ट, यही बात है। और मैं ये भी नहीं चाहता कोई ये फील करे कि कि ये क्यों मतलब मुश्किल है या किया है या इसको। आप देखिए you are you, आप हमारी स्टारशिप क्लास है ना, स्टार यानी कि उससे सेवन से ऊपर तो है ही कोई नहीं। तो लेकिन हम आप ये करेंगे कि हर हफ्ते क्विज आपको देंगे ताकि जब फाइनल क्विज आए तो बहुत ही आसान हो जाए इंशाल्लाह। सिस्टर अनीस फातिमा, आपका कमेंट, आप बड़ी देर से बैठी हुई हैं इंतजार में कि कब फायर करेंगे अपने तीर।
नहीं सर, आपने पूछा ना कि क्या दो से ज्यादा अल्फाज का मुरक्कब हो सकता है, तो डेफिनेटली हो सकता है, लेकिन हमने जो पढ़ा है मुरक्कब नाकिस में, ना, नाकिस मुरक्कबात में, वो हमने ये पढ़ा है कि वो दो ही होते हैं, आ, मतलब हम इससे आगे बढ़े नहीं और ना हमने अपने ग्रुप में पढ़ाया इस चीज़ को, मेंटोर ग्रुप में, तो इस वजह से, वरना तो it's obvious कि इबादी, अब उसमें इबादी एक मुरक्कब था, मुरक्कब इजाफी, फिर साथ में उसकी सिफ्त थी, तो उसको हम ऐसे कहते हैं कि वो जो है वो फर्स्ट वाले की यानी मुजाफ की सिफ्त है, या that's that's how we से कि खबर की सिफ्त बन रही है या इसकी ये मतलब इस तरह से हम उसको मुरक्कब का नाम नहीं लेते कि एक जो हमने डिफाइन किया है ना सिर्फ मौसूफ साथ साथ होते हैं, उनके उनमें मुताबिकत होती है, वो सारा कुछ जो है ना वो चीज़ वो थोड़ी नजर नहीं आई सामने, तो इसलिए जब सर शहजाद ने क्लियर कर दिया था तो it was very easy कि ठीक है जो ग्रैंड बन रहा, जो बड़ा मुरक्कब बन रहा है उस पर हम कॉन्सेंट्रेट करें, तो इस वजह से ज्यादा क्वेश्चन राइज हुआ कि मतलब because it contains three words तो should be considered as a set of मुरक्कब तौसीफी जो कि हमने पढ़ा है कन्वेंशनली, या अब हम उससे आगे बढ़ें, ये this was the क्वेश्चन.
जी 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 राइट। अच्छा चलें, इस इसको मैं अपनी गलती मानते हुए मैंने एग्जेम्प्ट कर दिया इसको, because इसमें एक ऑप्शन है नन ऑफ the above, तो जिन्होंने वो लिखा था तो फिर वो आप वाला उनका हो सकता था पॉइंट कि जी हमें तो पता नहीं था। ऑल्दो आपने ये तो पढ़ा है कि एक लफ्ज होता है उसकी पूरी जो है वो जुमला सिफा बन जाती है, और वहां पर तो आप कोई नहीं ऑब्जेक्ट करते कि जी ये सिर्फ दो, दो अल्फाज नहीं है, और आपने ये भी पढ़ा है कि
नहीं, नहीं, the point is, I am sorry I am cutting you. मैं ये कह रही हूँ कि वो तो हम कहते हैं कि सिर्फ, लेकिन उसको हम ये नहीं कहते कि वो जुमले के साथ मिलकर के मुरक्कब तौसीफी बन रहा है। When we call it मुरक्कब तौसीफी,
अच्छा चलें, ये ये भी ये भी कौन ये भी कॉन्सेप्ट मुरक्कब हम यूज कर सकते हैं सेंटेंस के लिए भी। लेट्स आज क्लैरिफाई ये भी कर सकते हैं, एक पूरा जुमला भी मुरक्कब है,
ठीक है, और यानी एक जुमला और पूरे जुमले का जुमला ही अगर बन रहा है सिर्फ, ऐसा भी हो सकता है किसी मुरक्कब की भी सिर्फ, जैसे इसमें यहाँ पे मुरक्कब की सिर्फ बन रही है ना, इबादी
ऐसे भी मुरक्कब की सिफत है, ले, लेकिन हमने इसको एग्जेम्प्ट कर दिया
तो मुरक्कब ताम कहते हैं ना, जुमला जो होता है वो मुरक्कब ताम होता है, और ये जो हमने पढ़े ये मुरक्कब नाकिस होते हैं।
तो मुरक्कब ताम भी होता है। Great, thank you sister लेकिन ये इसको हमने एग्जेम्प्ट कर दिया क्वेश्चन को।
ji.
जैसा इसी तरह ना जैसे ज़र्फ के बाद मुज़ाफ़ इलैह होता है तो अब हमने ये भी देखा कि ज़र्फ के बाद पूरे का पूरा जुमला उसका मुज़ाफ़ इलैह बन रहा था और वो महल्लन जर में आ रहा था जबकि उसकी अलग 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 कंस्ट्रक्शन देखी जाए तो वो अलग अलग डिफरेंट थी।
जी जी। इंटरेस्टिंग बात सिस्टर ये
सर अब तो समझ आ गई है ना, अब तो समझ आ गई है, मगर उस वक्त हमारी समझ में गैप था।
अच्छा मुझे एक और इंटरेस्टिंग बात नजर आई है सिस्टर अनीस, मैं कल Surah Al Hajj पढ़ रहा था तो Surah Al Hajj में मुझे ऐसा ही मिला एक मुरक्कब, तो वो अब वो अब आप अब आप गेस करेंगे वो कहाँ है, चेक कीजिएगा, यानी शुरू की आयात में।
जी सर। हम्म। जी सर इंशाल्लाह। ऐसे तो बहुत सारे, बट हम अभी हाँ हम जरा अवॉइड कर रहे थे इसको ये टर्म देना कि ये मुरक्कब मुरक्कब तौसीफी है, बट हमारा सही था, बहुत सारों का सही था ये जब सर ने एक्सप्लेन कर दिया थे।
तो एनीवे चले एनीवे इसको एग्जाम इसको एग्जेम्प्ट कर दिया हमने। अच्छा अब और कौन से हैं जो जो कि मैक्सिमम लोगों के गलत हुए हैं, मैं देखता हूँ। और इसके बाद आ,
सर ये वाला भी है ना कि इस आयत में ज़िक्र से क्या मुराद हो सकता है?
अभी आ रहा हूँ सिस्टर, अभी तो मैं वहां पहुंचा नहीं हूँ ना, अभी आ रहा हूँ ऐसा जब मैं मिस कर जाऊँ मुझे बताइएगा।
है।
जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, that is a big miss problem. Number twenty वाला जो है सिर्फ नाइन लोगों का सही हुआ। अच्छा ये है जी, या वैलना में ना के मुतालिक कौन सी बात दुरुस्त है। अच्छा अगर अगर तो मैंने ये बात की नहीं है तो it's impossible. देखिए ना, ना को आप देखकर मुझे बताएं, क्वेश्चन को छोड़ दें, वैला ना में ये कौन सा मुरक्कब है वैला ना? सिस्टर अनीस, वैला ना मुरक्कब है
मुरक्कब इज़ाफ़ी वही वही इसम है और ना भी इसम है और ना जो है वो मजरूर है फी महल जर।
तो, तो, तो फिर आपका सही हुआ है
मरकब इजाफी है ना।
सर मैंने पहला वाला भी कर दिया था ना <laughs> उसका फर्स्ट ऑप्शन भी मैंने उसको मबनी अल सुकूनी मबनी अल फत कर दिया था।
तो क्या मतलब
जी सेम ऐसे ही मैंने भी किया था सर, दोनों कर दिए थे।
चले अब अब मुझे बताएं तो ये तो फेयर क्वेश्चन है ना, फिर तो अब ये मैं बड़ा परेशान था कि ये ये क्या हो गया। शहजाद साहब,
सर पता है क्या सर, एक्सक्यूज मी प्लीज, यहाँ पे मैं थोड़ा सा अपनी अपना थॉट प्रोसेस बताऊंगी कि जैसे हम करते हैं ना सर, ये जो अस्मा हैं जिनको हम मंसूब फॉर्म में लेके आते हैं तो उसमें हम जैसे मुस्लिमिन मुस्लिमन मुस्लिमिन जब मुस्लिमन करते हैं तो उसमें हम एक अलिफ ऐड कर देते हैं जो कि बगैर हरकत के होता है अलिफ, वो हमजा होता है जो उसकी हरकत जो है वो सुकून और सारा कुछ ले लेती है। तो ये तो अलिफ है जो एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है, तो I I completely overlooked this अलिफ के it it could have मतलब ऊपर कोई हरकत सुकून हो या जो भी हो वो हो सकती है, तो मैं सिर्फ ना ही को देखा, बस ये मुझसे मिस्टेक हो गई।
आप जब अल्लाह कहती हैं, जब मन कहती हैं, जब जो कोई ज़मीर भी होती है उसके बाद जो आखिर में आता है उसी को देखते हैं, तो ना में आपने उसी को देखना कि ये ये मबनी अला सुकून है।
जी जी, जबकि अस्मा में हम वो लेटर देखते हैं लाम कलमा, तो मुस्लिम में क्योंकि मुस्लिमन में मीम पे जो होगा वो हम देखेंगे, अलिफ आगे वाला नहीं देखेंगे।
लेकिन
I understood it later you know, बस मैंने इसको ओवरलुक कर दिया ना। <laughs>
चलो ये भी हो गया। और अब आ जाते हैं और कौन सा रह गया है? हाँ ये वाला ट्वेंटी एट है सही किया है लेकिन बहुत इजी था कि उलाई का अनहा मुबअदून में अनहा की हा ज़मीर से कौन या क्या मुराद है। ऑब्वियसली स्ट्रेट फॉरवर्ड जहन्नम ही है और तो कोई है ही नहीं इसके अंदर। चले खैर anyway this is not important एक क्वेश्चन है जो नंबर थर्टीएथ है उसको भी मैं एग्जाम्प्ट कर रहा हूँ। इन फी हाजा लबलागन लिकौमिन आबिदीन में हाजा से क्या मुराद है? तो I believe इसमें क्वेश्चन यह था कि जी आपने सूरा भी लिखा है कुरान भी लिखा है ज़बूर भी लिखा है तो चलिए इसमें ज़बूर तो हो नहीं सकता। ठीक है ये तो ये तो सबको समझ आ गई है ना कि उसके ये आयत में है कि ज़बूर के बाद की बात हो रही है। लेकिन सूरा और कुरान मुझे कहा गया है कि जी देखें ये तो आ, सूरा भी तो कुरान ही है लेकिन मुराद यहाँ से था कि इस सूरा की बात हो रही है क्या इससे क्या इसको इस सूरा की बात के स्पेसिफिक सूरा की बात है या पूरा कुरान? तो एनीवे इसको मैंने एग्जेम्प्ट कर दिया because this was in my opinion कि ये आपका आपकी बात बनती है कि और दूसरी बात यह है कि हमें भी थोड़ा सा दे दें क्रेडिट फ़र्स्ट टाइम क्विज अगर बनाया जाए बार बार तो बनते नहीं है तो इसको तो इसको हमने एग्जाम्प्ट कर दिया फॉर that reason ji doctor Fauzia ये that was the last question मैं मैं चॉइस
सर ये जो अभी आपने बताया जो हमारी तालीम तालीमुल कुरान में सर ये है कि तौरात के बाद ज़बूर कुरान का इसमें ज़िक्र नहीं है इस आयत में।
जी जी।
पहली तौरात और तौरात के बाद ज़बूर तर्जुमे में यही है तालीमुल कुरान के।
नहीं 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 तर्जुमे की बात नहीं उसमें इन्ना इन्ना फ़ी हाजा से क्या मुराद है? आयत नंबर वन ज़ीरो सिक्स देखें जरा।
सर वो हाजा पता नहीं बदल के तौर पे आ रहा है क्या? ये पता नहीं।
तो यही तो यही तो आपने चेक करना है ना कि ये हाजा से क्या मुराद है? और ये ये हमने डिस्कस किया था क्लास में हाजा से।
तो हाजा सर यही फिर हाजा अब इसमें तो सर फिर अब कुरान भी आ जाता है तो तौरात का भी। अब ये बहुत कंफ्यूजिंग किस्म के थे सारे के सारे।
नहीं आप आप मुझे बताएँ ना आप अभी बताएँ हाजा से कुरान आपने कहा बिल्कुल दुरुस्त है कुरान है और बताएँ हाजा में देखें हाजा
सर जो इस आयत का तर्जुमा है उसमें ये है कि तौरात के बाद तौरात में पहले ज़िक्र है उसके बाद ज़बूर में भी हमने यही ज़िक्र किया। तो अब ये जो आपने हाजा का सिर्फ़ एक करके पूछा तो हाजा मतलब है अब हाजा को हम कुरान में भी ले सकते हैं या बदल के तौर पे और दूसरा उसको तौरात की तरफ़ भी कर सकते हैं लेकिन कुरान ज़्यादा मेरे नज़दीक है।
तो नहीं तो रात तो कुरान तो कुरान सही है ना ये तो कह रहा हूँ कुरान सही है ना।
जी सर बस यही था। लेकिन ये बस मतलब तर्जुमा हमें ने किया हुआ था, समझ भी आती थी, लेकिन ये बड़े
नहीं तौरात नहीं नहीं कुरान सही था लेकिन तौरात तो तौरात तो यहाँ लिखा हुआ ही नहीं है। तौरात तो यहाँ लिखा हुआ एनीवे
सर ये हमारी तलीमुल कुरान में लिखा हुआ है आयत में, आप उसको देख लें उसमें और करेक्ट कर लें ये।
सर मैं मैं नहीं तौरात यहाँ नहीं लिखा हुआ ना इस क्वेश्चन में तौरात नहीं लिखा हुआ आंसर में तौरात नहीं लिखा हुआ मैं कह रहा हूँ।
हाँ जी, लेकिन सर ये बस कर दिया था ना कुरान, क्योंकि अब तो कुरान के अलावा और कोई किताब है ही नहीं ना कि जो मानी जाए ऑथेंटिकेटेड इसमें किसी उसमें। अब तो सिर्फ कुरान ही है जिसके बारे में बात हो।
आपका क्वेश्चन क्या है? आपका क्वेश्चन क्या है?
सर मेरा क्वेश्चन अभी आप जो बात कर रहे थे, अब मुझे मेरे जहन से निकल गया, मैंने किस बात पे वो किया था कि हाँ
अच्छा इसको हमने इसको हमने एग्जाम्प्ट कर दिया है। इस क्वेश्चन को हमने एग्जाम्प्ट कर दिया।
जी चलें ठीक है सर, thank you.
तो बात बात ही खत्म हो गई। तो तो इस इस सारे के करने के जी सिस्टर अनीस फातिमा।
सर मैं एक लास्ट कमेंट अपनी ऑब्जर्वेशन शेयर करना चाह रही हूँ। वो ये कि जो ग्रामर के क्वेश्चंस होते हैं ना सर वो मैथमेटिकल टाइप होते हैं उसमें ऑप्शंस जो है ना हर हाल में वही होती है फैक्ट है ना it's a fact लेकिन जो इस तरह के नैरेटिव या डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होते हैं जिसमें कॉन्सेप्ट्स होते हैं अंडरस्टैंडिंग होती है उसके बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं वो हर एंगल से मतलब ए, एक तफसीर में इस तरह से होगा दूसरी तफसीर में इस तरह होगा।
जी जी।
हम अगर अपने इसमें अपनी ही तालीमुल कुरान को ही अगर हम कंसल्ट करें तो भी हमारा व्यू पॉइंट जो है वो डिफरेंट हो सकता है। तो आ, मतलब ये कि इसमें आ, मैं जब से कर रही हूँ ना मल्टीपल एमसीक्यूज वाले जो क्वेश्चंस इसमें जो एमसीक्यू टाइप है ना इस वाले में ये थोड़ी हो जाती है confusing because everyone has a point of view और कोई इसको कहे डिबेटेबल होते हैं क्वेश्चंस इनके आंसर्स का डिबेटेबल होते हैं।
तो हमने क्या हमने उनको रिस्पॉन्ड नहीं कर दी इस, इस सारे टाइम में?
सर जी सर बिल्कुल बिल्कुल कर दिया सर।
क्या अगर कोई अगर कोई रह गया है तो मतलब हम इसीलिए कर रहे हैं ना ताकि to remove these these
ji. but मैं आपको ना सर अपनी जनरल ऑब्जर्वेशन बता रही हूँ कि जब से मतलब जब भी हमारे ये क्वेश्चंस होते हैं ना इसमें जरूर अ, मतलब ये कि हो जाता है कुछ ना कुछ डिससेटिस्फैक्शन रह, रह जाती है डिसएग्रीमेंट तो अ, मतलब ऐसा अगर
we will इम्प्रूव करते हैं इसको फर्दर इंप्रूव करते हैं इसको। अब कोशिशें करेंगे ना।
सर अगर हाँ अगर पैसेज से रिलेट करके ना यानी जैसे एक पैसेज देते हैं उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो फिर कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस एक पैसेज दे करके ना जैसे कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस होते हैं अगर उस तरह से करें तो शायद हम we will go more closer to objective instead of being subjective ये मैं कह रही थी सर कि अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चंस तो होने चाहिए मगर it should relate to certain passage in the और उसी पैसेज पे फोकस करके क्वेश्चंस दिए जाए।
जी बताइए। बिल्कुल पैसेज को आ, हम पहले भी ऐसे करते थे तो, तो उसमें ये भी था कि पैसेज बहुत लंबे होते हैं लेकिन passage is the right approach I agree.
क्योंकि सर जब हम आपको याद है हम जब रिटन क्वेश्चंस देते थे तो हमारी डिस्क्रिप्टिव में सबके इतने अच्छे कॉन्सेप्ट सबके डिफरेंट आंसर्स होते थे लेकिन सब करेक्ट होते थे तो उसमें हम we used to score full अब ग्रामर में गलतियां होती थी हमारी। जब से <laughs> ये वाले हुए एमसीक्यूज वाले हमारे पेपर है मल्टीपल चॉइस वाले इसमें सारे ग्रामर वाले ऑलमोस्ट करेक्ट होते हैं और हमारे डिस्क्रिप्टिव मेजर हमारी जो है ना प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं इन वाले क्वेश्चंस में।
चलिए will be more careful. Ji last few comments sister Seema.
हमने आज Surah Al Hajj भी शुरू करनी है।
सर बस वही वाला क्वेश्चन आप कह रहे थे हो गया, लेकिन क्या तो मैंने सुना नहीं जो आप कह रहे थे कि हम वहां पहुंचेंगे कि इस आयत में अज़्ज़िक्र से क्या मुराद हो सकती है।
कौन सा क्वेश्चन
तो हमारा खैर वलक़द कतबना फ़िज़ ज़ुबूर मिन बाद ज़िक्र।
Question number?
Sir question number तो ये शुरू के क्वेश्चन में है, इसमें क्वेश्चन नंबर कहाँ दिए मुझे नहीं मालूम। मैं क्वेश्चन पढ़ देती हूँ।
सर ये शुरू में चौथा क्वेश्चन है शायद, चौथा या पांचवा।
जी उस वक्त आपने कहा था कि अभी हम वहां पहुंचेंगे तो बात करेंगे।
मैं मैं तो वो देख रहा हूँ जो ज्यादा लोगों के ना गलत है, मैं तो उनको देख रहा हूँ, तो वो ये वो उसमें आया ही नहीं है, इसका मतलब है मैं दोबारा देखता हूँ।
सर वो जिक्र से क्या मुराद है, यही था ना इसमें क्वेश्चन। तो जिक्र में तो सर या नसीहत है या याद दहानी है, ये दो चीजें
जी जी।
क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन
आती हैं।
नहीं लौहे महफूज भी हो सकता है।
नंबर बताइए, क्वेश्चन नंबर आप नहीं बता सकता कोई?
सर यही तो अभी डिस्कस कर रहे थे कि तौरात है और कुरान है, यानी थोड़ी देर पहले।
नहीं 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 ये नहीं है।
सर क्वेश्चन नंबर सेवन है sir, seven,
उसमें लौहे महफूज वाला था, third क्वेश्चन होगा, third.
Question number
question number seven है, सेवन।
ओ।
सेवन, सेवन नहीं, क्वेश्चन नंबर सेवन तो नहीं है, ये तो है किस नबी का दुआ का जिक्र है, नंबर सेवन।
उसके बाद है सर, उसके बाद है।
नंबर एट, और नंबर एट को हमने एग्जेम्प्ट कर दिया for some reason, number eight एग्जेम्प्ट कर दिया
जी okay ठीक है सर, ठीक है सर, ओके।
और इसलिए वो खत्म हो गया। ठीक है, तो जी जिया भाई आपका क्वेश्चन?
क्वेश्चन ये ये कहते हैं, जब जैसे इसमें हमारे पहले सवाल होता है इसके मज़ामीन सूरत शुरू करने के वक्त इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कस करने के मतलब इसके मज़ामीन क्या है और इसमें किन बातों पर जोर दिया गया है, तो मेरे ख्याल पर हम लोग को आसानी हो जाएगी। इसलिए कि जब पूरी सूरत पढ़ के करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो अगर हम शुरू से ही जब हम पहले शुरू करते हैं वो शुरू है
नहीं तो हमने नहीं तो किया था, हमने किया तो बड़ी तफसील से किया सर। जिया भाई हमने किया तो बड़ी तफसील।
इसमें ये लगे ये इस तरह के मज़ामीन का तो जिक्र नहीं था शायद मेरे ख्याल जहाँ पे मैंने मिस कर दिया,
आप जरा बाकी लोग मुझे करेक्ट कर दें, क्या हमने मजामीन की बात नहीं की थी सूरह अल-अंबिया के शुरू में?
जी सर, काफी डिटेल में।
जी जी सर।
बहुत बहुत डिटेल से की थी,
मैंने मिस कर दिया फिर भारत सॉरी।
बहुत डिटेल। और आज हम Surah Al Hajj पे भी डिटेल से बात करेंगे। और एक बात आपकी दुरुस्त है कि आखिर में भी कर लेना चाहिए, टुवर्ड्स the end.
Ji sir, वही ये था कि थोड़ा ज़रा होता था मैंने मिस कर दिया, I am sorry.
नहीं, टुवर्ड्स the end दोबारा कर लेते हैं। शुरू में आज हम Surah Al Hajj की बात करेंगे तो उसकी मरकजी मजमून और डिटेल की बात करेंगे, तो और और ज्यादा करनी चाहिए, इम्प्रूव करना चाहिए।
जी जी।
जी सिस्टर नादिया।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर मैंने सिर्फ ये कहना था कि सूरह ताहा का जो क्विज बना था वो बहुत ही प्रैक्टिकल था, बहुत ही अच्छा हुआ था। मुझे तो अपना एक्सपीरियंस है कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा हुआ था, मुझे पता भी नहीं था कि क्विज है, और जब मैंने खोला और मैंने रात को बहुत लेट उसको किया विदाउट एनी प्रिपरेशन, और बहुत ही अच्छा हो गया था। वो पैटर्न बहुत अच्छा था, बहुत
नहीं, आप आपने जो बात की कि मैंने पढ़ा भी नहीं था, बहुत अच्छा हो गया, तो ये तो ये तो कॉन्ट्रडिक्टरी सा हो गया।
जी
तो एनी क्विज के लिए कुछ पढ़ कुछ चाहिए ना।
नहीं सर, मतलब जिन्होंने पढ़ा होगा it would be more easy for them. तो ये तो हमने बड़ा थरली पढ़ा सूरह अंबिया को, और दोनों क्विज बहुत अच्छे खासे टफ थे।
अच्छा ठीक है, टफ चले, आइंदा नहीं, आइंदा नहीं होंगे, आइंदा नहीं, आइंदा टफ नहीं होंगे।
तो it's okay, it's okay, it's okay, we learn a lot. But मैं वैसे ही कमेंट करना चाह रही थी सूरह ताहा का बहुत
क्वेश्चन मैंने आपसे इसलिए इसलिए मैंने आपसे आधा घंटा जो है ये ये बहस किया था कि आपके क्वेश्चंस को मैं समझ सकूं कि आपके, और मुझे आप बताइए जो आप कौन सा क्वेश्चन है जिसपे जो मेरे आंसर करने के बाद आप बताएं मुझे कि जो फेयर नहीं था, ताकि उसको भी मैं एग्जेम्प्ट कर देता हूँ। किसी
नो सर, एग्जेम्प्ट करना तो कोई नहीं, हमने बहुत कुछ लर्न किया। सिस्टर नगमा जो बात कह रही थी एग्जैक्टली कि हमने बहुत लर्न किया है, इसको समझना भी लर्न किया कि क्वेश्चन को समझना कैसे है।
नहीं, मकसद देखिए, एग्जाम करने का मकसद ये
कई दफा होता है हम समझ नहीं पाते ना क्वेश्चन को, और उसकी वजह से मिस्टेक हो जाती है। तो बाद में हमने समझा भी कि अच्छा पूछा ये गया था असल में ना। तो वो कुछ कभी कभी ऐसा स्ट्रेस भी होता है पेपर अटेम्प्ट करते हुए कि आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाते क्वेश्चन को। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा था आप लोगों का, जज़ाकल्लाह खैर। आप हमारे लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें लेके आते हैं। बस हमारी खुद ही सारी कमी कोताहियाँ होती हैं कि हमने सही प्रिपेयर नहीं किया होता।
हमने तो देखिए अपनी कमी कोताही आपके साथ शेयर कर दी है।
जज़ाकल्लाह खैर।
एग्जाम का मतलब ये होता है कि हम वो हमारी कमी कोताही थी इसलिए एग्जाम कर रहे हैं।
नहीं नहीं सर, जज़ाकल्लाह खैर।
ठीक ये कहूँ चौधरी साहब, मैं जानबूझ के आपका क्वेश्चन ही सुन रहा because ये गुफ्तगू QC7 के क्विज की थी। आपने कोई और बात करनी तो बताइए चौधरी साहब।
मैं <clears throat> मैं सर एक तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। एक मैं एक मिनट लूँगा कि हमारा ग्रुप जो है ना, मतलब कि उस उसमें हर फर्द का आपने नाम लिया है कि इनमें जो है ना जो रिजल्ट अनाउंस किया उसमें उनका नाम है। सिवाय एक मेरी सिस्टर जो है ना, उन्होंने बहुत इम्प्रूव किया है और उनका नाम मतलब उसकी वजह ये है कि हम हफ्ते में छः दिन मुसलसल पढ़ते रहते हैं। जिस तरह टीचर रोज पढ़ते हैं, हम हमने भी कोशिश की है और अल्लाह ने उसका जो ना रिवार्ड दिया है कि आपने उन उनका नाम लिया रिजल्ट में ना। मुझे अफसोस हो रहा है जो QC7 के स्टूडेंट्स मतलब कि उस पैटर्न पे मुझे जो है ना जिस तरह उन्होंने खबर को, जो अराबुल कुरान को समझते हैं ना, उसको सही तरह फॉलो नहीं करते। खबर जो है ना वो एक पूरा जुमला होती है। अराबुल कुरान में तो आखिर में वो दे देते हैं ये खबर है, लेकिन वो वो जो है ना मतलब वो समझते नहीं है कि पूरा जुमला मिलकर खबर हो रही है। तो इस तरह की चीजें जो है ना,
तो सर आपका क्वेश्चन क्या है, मैं समझ नहीं आया।
मैं कह रहा हूँ कि जो क्यूसी सेवन वाले आपके सवाल पे एतराज कर रहे थे ना।
देखिए सर, आप, मैंने आपको कहा आप उस पर प्लीज कमेंट ना करें क्यूसी सेवन पे, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मैंने इसलिए आपका क्वेश्चन नहीं लिया था, ठीक है ना। क्यूसी सिक्स, हाँ, मतलब क्यूसी सिक्स पे करते हैं।
ओके सर,
तो आइए अब शुरू करते हैं आज का जो इंट्रोडक्शन है, और with with a fresh approach. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू कौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सेकंड पार्ट, हम आज क्यूसी सेवन,
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
जो क्यूसी सेवन ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए एक इंट्रोडक्शन के लिए चार या पांच स्लाइड्स हैं कि हम क्यूसी सेवन में किस अंदाज में पढ़ेंगे। तो क्यूसी सेवन के मकासिद क्या हैं, let's discuss the objectives. Quran Majeed की स्टडी हम कंटिन्यू करेंगे Surah Al Hajj से आगे, यानी स्टार्टिंग फ्रॉम Surah Al Hajj. हर लाइन में आने वाले अल्फाज की तफ, तफसील, उससे क्या मुराद है? अल्फाज की तफसील से उसका सर्फ मुराद है, लेकिन सिर्फ सर्फ ही नहीं, उसका मुकाम क्या है, और पढ़ी गई ग्रामर की आयात पर मश्क, यानी जो हम ग्रामर पढ़ चुके हैं उसकी प्रैक्टिस, कुरान को ज़िंदगी में लाने का तरीका समझना जो पहले हम इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी इसमें से लेसन्स कैसे अखज़ किए जाएं, दुआ, एहतसाब, प्लान, तबलीग के ज़रिए। जो नए आने वाले अल्फाज हैं उनके टेबल्स बनाना, मकसद यह है कि उनको रिकग्नाइज करना, आइडेंटिफाई करना कि ये किस बाब से हैं, जो हम बाब पढ़ चुके हैं उनमें से किसी न किसी बाब के साथ उसको जोड़ना और उसका बताना कि क्या ये इसम फ़ाइल है, फ़ेल मुज़ारे है, उसको यानी ग्रामर टेबल से आइडेंटिफाई करना, और उसके बाद ग्रामर की इस्तिलाहात का मुकम्मल इस्तेमाल। क्यूसी सिक्स में हमारा जो ज़ोर था वो ये था कि हम आइडेंटिफाई कर लें अफ़आल कौन से हैं, अस्मा कौन से हैं और उनके एराब के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या वो मरफू हैं, मंसूब हैं, मजजूम हैं, ये मजरूर है अगर इसम है, और उनकी अलामात कि कौन सी अलामत बता रही है कि ये मरफू है, मंसूब है। और उसके बाद हम उनका सारा स्ट्रक्चर तो पढ़ रहे थे, लेकिन हम इस्तिलाहात को पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। तो QC7 में हम उसको इस्तिलाह जिस तरह के आम तौर पे ग्रामर किताबों में मेंशन होता है किसी हद तक हम कंप्लीट करेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम दौरान यानी ड्यूरिंग our study हम करेंगे, कुछ हम कर चुके हैं और कुछ हम फ्यूचर में करेंगे। जुमलों की नहवी तरकीब को रवायती अंदाज में कैसे देखा जाता है उसको भी हम स्टडी करेंगे, obviously with a knowledge of QC6। तो इसमें जो खास बात वो ये है कि जो कुछ आपने QC6 में पढ़ा है उसी की कंटिन्यूशन है, उसी पर रीइंफोर्समेंट है और चंद नई इस्तिलाहात आएंगी या चंद नए ग्रामर के पहलू वर्ड्स आएंगे। अच्छा, अब उसमें तरतीब क्या होगी? हर क्लास में मुसहफ के दो सफ़हात की तलावत, यानी चार स्लाइड्स होंगी, इसका मतलब है। उसके बाद आयात का तर्जमा रवां और लफ्ज़ पर लफ्ज़। अब यहाँ पर हम एक चीज़ चाह रहे हैं कि जो जो हमने QC6 में नहीं की थी इफेक्टिवली, वो ये है कि तर्जमा जो है करना आप सबको अब तक आ जाना चाहिए। तो QC7 में हम जो कुछ प्रैक्टिस करेंगे और आपसे करवाएंगे कि तर्जमा करने की सलाहियत कैसे डेवलप की जा सकती है। यहाँ पर एक ज़रूरी बात यूँ समझ लीजिए कि हमारा फोकस रहा है कि हम अल्फाज को अरबी में, डायरेक्ट अरबिक में कुरान की आयात को समझें। तो हमें फ़हम तो आ जाता है because हमें उस ग्रामर का सीगा पता चल जाता है, मुरक्कब है पता चल जाता है, अगर उस हाल है तो पता चल जाता है, तो हमें उसको समझ आ जाती है। लेकिन अगर किसी और को बताना है उर्दू में तो फिर एक ये एडिशनल स्किल है कि मैं कैसे इसको अपने ज़हन में फाइल को पहले लाऊं, फेल को बाद में लाऊं, बीच में है इंट्रोड्यूस करूं, मैं कैसे एक्सप्लेन करूं। ये है रवां तर्जमा। तो इस पर हमने प्रैक्टिस नहीं की ये समझते हुए कि ये it is straight forward, लेकिन हम उसको चाहेंगे कि आप QC7 में उस स्किल को इम्प्रूव करें, यानी आयात का तर्जमा हम कर सकें। जब अल्फाज को हमें देखिए, एक होता है अल्फाज का तर्जमा आपको आ जाए, उसका सर्फ और नाफ भी आपको पता चल जाए, तो फिर रवां तर्जमा भी हमें कर लेना चाहिए।
थोड़ी सी एफर्ट के साथ। जो अब नए अल्फाज आएंगे उसकी सर्फ और नहव मश्क के साथ, यानी उसकी प्रैक्टिस, जो नए अल्फाज आएंगे। जो पुराने गुजर चुके हैं बार बार उनको हम रिवाइज तो कर लेंगे, लेकिन जब आप खुद कहेंगे कि अब तो ये आसान हो गए हैं तो we will then skip those इंशाअल्लाह। सबक में आयात में नए आने वाले नाव के मौज़ूआत, कुछ नए मौज़ूआत आएंगे, बल्कि बहुत सारे आएंगे, तो हम कोशिश करेंगे हर क्लास में कोई एक नया मौजू चूज करके उस पर हम स्टडी कर लें और प्रैक्टिस कर लें। आयात की मुख्तसर तफसीर। तफसीर के मामले में मैं एक चीज़ पॉइंट आउट करना चाह रहा हूँ कि तफासिर, जैसे सिस्टर ने भी किसी ने बताया, बहुत सारी तफासिर हैं। हम ये नहीं चाहते कि किसी तफसीर को हम स्टैंडर्ड बनाएं या किसी को छोड़ भी दें। तो तालीमुल कुरान को हमने एक तरह से स्टैंडर्ड बनाया तफसीर का, और एक हम तैसीरुल कुरान किलानी साहब की है उसको यूज़ कर रहे हैं असबाक के लिए। और हमारी कोशिश ये है कि तफासिर में हम क्या करें, हम तो पहली बात तो है कुरान को कुरान के ज़रिए से तफसीर करें, यानी कुरान की आयात अगर कहीं और आई हैं तो उसको उनसे रिलेट करें, या फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर ख़ुद उन आयात के मुतल्लिक बात की है तो उससे हम अंडरस्टैंड करें, और फिर सहाबा ने इसको कैसे समझा, तबा ताबीन ने कैसे समझा, तो हम वही ट्रेडिशनल तरीका अडॉप्ट करें। और उसके बाद उसमें से जब लेसन्स हमने लेने होते हैं तो उसमें हमें आज के हालात को सामने रखना पड़ेगा। तो ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। सेकंड पार्ट को कहते हैं आयात में तदब्बुर, और ये एक यूनिक अंदाज है कि कि आपको एक दफ़ा मुख्तसर तफसीर पता होगी और ये पता होगा कि इसकी बाउंड्रीज क्या हैं, उस बाउंड्रीज के अंदर रहते हुए आयात पर तदब्बुर करें। किस लिए? ताकि उसमें से असबाक अखज़ किए जा सकें आज की ज़िंदगी के लिए। बिलीव मी, मुझे तो आज के हालात को जब मैं देखता हूँ तो मुझे कुरान के अंदर आयात ऐसी नज़र आती हैं जो परफेक्ट सॉल्यूशंस बनती हैं अगर उस कॉन्टेक्स्ट में लिया जाए। तो QC7 we want, हम चाहते हैं एक प्रैक्टिकल किस्म का कोर्स हो जिसमें कुरान के जो असबाक हैं या कुरान से जो आयात से हम असबाक लेते हैं उनको अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकें। मैं ये नहीं चाहता कि इसको हमने ग्रामर बहुत पढ़ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, QC6 में भी पढ़ लिया है, अब सेवन में भी आप पढ़ रहे हैं, और, और आप जो QC6 में पढ़ कर आए हैं, जो पुरानी क्लासेस थी QC6 की और सेवन की, उन्होंने इतना ग्रामर QC6 में नहीं पढ़ा था। तो इसलिए हम एक हद तक ही जाएंगे, हर आयत का मुकम्मल नावी तशरीह नहीं करेंगे, लेकिन हम उसमें से एग्जाम्पल्स सेंटेंसेस ले लेंगे ताकि हमें समझ आ जाए कि किस तरह किया जाता है। ऑब्जेक्टिव ज़्यादा है कि आयात को ज़िंदगी में कैसे लाया जाए और पर्सनल स्टडी हम कैसे करें।
अच्छा, अब रिवायती अंदाज से क्या मुराद है? सर्फ, सर्फी तशरीह हमने किया और नावी तशरीह का रवायती अंदाज क्या है? यानी हम उसको अगर मन को देखें तो हम उसको कहें जी सर्फ के एतबार से मन क्या है और नाफ के एतबार से मन क्या है। तो सर्फ के एतबार से याद रखें कि जुमला अगर लफ्ज़ बाय इटसेल्फ भी मौजूद हो तो उसका सर्फी तहलील की जा सकती है, लेकिन नाफ के पॉइंट ऑफ व्यू से जब तक एक जुमले के अंदर वो लफ्ज़ ना आए उसकी नाहवी तशरीह जो है वो नहीं की जा सकती या नहीं करनी चाहिए, बल्कि हो ही नहीं सकती। तो आप सर्फी लिहाज से अगर मन को देखेंगे तो आप क्या कहेंगे? मन जो है इस समय पहली बात यह है, और कौन सा इसम है? इसम मौसूल है। इसके एराब की हम बात नहीं करेंगे, यानी जब एराब की बात होगी तो हम कहेंगे ये अब नाहवी तशरीह इसकी शुरू हो रही है। अब यखरुज, तो हमने इसको ग्रामर टेबल से रिलेट करना है तो उसका ये सर्फ होगा, यानी कौन सा ये टेबल है? ये खराजा यखरुजु है, और ये फेल मुदारे है, ये वाहिद है, ये मुज़क्कर है, ये गायब है। हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि हमें ये अल्फाज अगर ना भी कहें हमें तो हमें डायरेक्टली पता है। I am assuming कि आपका, हम सब का लेवल यहाँ तक पहुँच गया है कि यखरुज को कहें तो आपको समझ आ जाएगी कि ये सर्फ के एतबार से यखरुजू था, कोई चेंज आई है जो ना हमें पता चले, पता चलेगा हमें जाकर क्या है, लेकिन I can, मुझे पता है ये खराजा यखरुजू का टेबल है, नसरा का पैटर्न है, और ये फेल मुदारे है, ये वाहिद है, ये मुज़क्कर है, ये गायब है। मिन हरफे जर है, और मिन के बाद बैती ही का कोई हमने यहाँ पर सरफी तशरीह लिखी नहीं है, लेकिन बैत जो है इसम जामिद है, राइट। तो इसका कोई एज सच अगर है, हो सकता है हो भी सही, मैंने तो ये इसको स्टडी नहीं किया। शहजाद साहब चेक भी कर लीजिएगा कि हो सकता है हम इतनी डिटेल में नहीं जाएंगे कि जो अल्फाज आमतौर पे इस्तेमाल होते हैं उन्हीं को हम आमतौर पे देखेंगे। मुहाजिरन, अब इसको ज़ाहिर बात है आप सर्फ के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देख सकते हैं कि मुहाजिरन ये कैसे बना होगा, कोई बता सकता है मुझे क्यूसी सिक्स से सेवन का कि मुहाजिरन किस टेबल?
सर ये हाजरा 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 से बन
सर ये हाजरा से बना है, हाजरा, हाजरा सर।
माशा
हाजरा
हाँ जी।
हाजरा युहाजिरु
हाजिरो हाजिर
हाजिरू, हाजिर, मुहाजिरुन,
हाजिर मुहाजिर,
हाजिर।
मुहाजरुन, मुहाजरातुन।
माशा माशाअल्लाह। तो इसका मतलब है ये जो एक्सरसाइज आपने की है ये सर्फ के लिहाज से की है, और ये क्या है? इसम फाइल है, वाहिद है, मुज़क्कर है, राइट। तो ये और नावी तरकीब हम इसी जुमले की कैसे करेंगे? अब मन को हम करेंगे, ये थोड़ा सा इसको जो है ना जरा चेंज कर लेते हैं। इसमें शर्त है, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि इसको शहजाद साहब इसको ऐसे करें कि इस पहले तो आई इसम है और इसमें शर्त है, ठीक है, और ये जाजिम है। तो ये चीजें हम सीखेंगे कि मन जो होता है नाव में कैसे इस्तेमाल होता है, राइट। तो खासकर ये शुरू में आ रहा है तो शुरू में आता है तो अगर ये इसम है तो एक जुमला इसमिया है, तो इसलिए ये मुब्तदा तो है ही सही, लेकिन स्टार्ट कैसे करेंगे, मन को हम डिफाइन करेंगे कि मन ये क्या है, ये इसम, इस, इसम है, इसम शर्त है, और ये जाजिम है। मुराद इससे ये है कि ये अपने आने वाले फेल को और उसके जवाब को जज़म देता है। क्यूसी सिक्स में हम ये पढ़ चुके हैं, इसको हम और टेक्निकली यहाँ पर पढ़ेंगे कि इसका मतलब क्या है। हम ये भी कह सकते हैं इसमें शर्त जाजिम है और ये क्या करता है, ये मजजूम करता है। जी चौधरी अब्दुल कुद्दूस साहब, आपको कोई क्वेश्चन है? अच्छा नहीं है। तो हम दूसरा देखेंगे कि ये अब एराब की बात हो रही है <clears throat> चूंकि
एक्सक्यूज मी सर, मेरा मेरा माइक जो था म्यूट था, मैं अभी दोबारा बोलता हूँ सर कि ये मन, ये जो हरफे जाज़म होता है ये मज़ारे को मजजूम करता है।
जी जी बताइए। जी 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 जी
तो अगर मज़ारे ना आ रहा हो, सिर्फ माजी हो, तो उस सूरत में माजी का कोई हम उसको जब अनाउंस करेंगे तो उसमें इसका कोई जिक्र करेंगे कि ये महल्लन मजजूम है?
करें
ये ये मेरा क्वेश्चन।
सर, हम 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 करेंगे उसको। ये वाला एग्जांपल सिर्फ आपको दिया गया है जस्ट फॉर स्टार्टर्स कि हम किस तरीके से पढ़ेंगे, डिटेल्स आएंगी।
हाँ
यहाँ पर हमने कुछ भी नहीं लिखा, अगरचे पता है ये कि फेल मुज़ारे को कर रहा है, लेकिन ये बाकी अफ़आल पे भी असर करेगा, तो हम उसको पढ़ेंगे कैसे करेंगे।
ठीक है sir,
We will do it इंशाल्लाह।
okay thank you.
Thank you, thank you for pointing out, thank you. तो हम उसको जो है बताना चाहेंगे कि जी इस पे इसका जो एराब किसको कहते हैं, जो आखिरी एंडिंग को जो किसी तरीके से बयान कर रहा हो, आ, कई दफ़ा कुछ ज़ाहिर करके, कई दफ़ा कुछ महज़ूफ करके, लेकिन एक अलामत के ज़रिए। तो यहाँ पर अलामत क्या है इसकी? एक तो ये है कि ये मबनी, ये हम पढ़ चुके हैं कि मबनी से कि अलग सुकून, कि ये चेंज नहीं होता, राइट। जब चेंज नहीं होता तो उसका फिर कैसे बताएंगे एराब? एराब से मुराद हम लेते हैं कि उसका फंक्शन इन अ सेंटेंस, चूंकि शुरू में आ रहा है तो मुब्तदा है, तो मुब्तदा तो मरफू होता है, तो अब ये मरफू की तो यहाँ कोई हमें सूरत ट्रेडिशनल नजर नहीं आ रही, तो हम किस अंदाज में कहेंगे? फी महल्ले रफ मुब्तदा। और ये एक जस्ट जनरल एग्जांपल है कि हम किस अंदाज में QC7 में हमने इसको इस अंदाज में नहीं किया था।
QC7 में हम ये कहते थे कि हाँ यहाँ पे मुब्तदा इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, ये मबनी अला सुकून है, लेकिन हम इस ऑर्डर में नहीं लिखते थे। इस ऑर्डर में बयान करेंगे हम, और ये थोड़ा सा ऑर्डर आगे पीछे भी हो सकता है, मुख्तलिफ किताबों में मुख्तलिफ अंदाज से लिखा हुआ, हम किसी एक को फॉलो करेंगे। अब यखरुज था तो फेल मुज़ारे है, पहले लिखेंगे कि वो चीज़ क्या है। फेल मुज़ारे को सबसे पहले जौन सा भी चीज़ है, फेल मुज़ारे यानी फेल है और मुज़ारे है। उसके बाद देखेंगे कि उसके जो आखिरी आखिर में क्या इसका एराब क्या बता रहा है, मजजूम है। तो कैसे मजजूम है? मजजूम की अलामत क्या है? बिस्सुकून। और फिर ये है क्या? ये फेल शर्त, तो first part of a conditional sentence. उसके बाद जब भी फेल की बात होती है तो साथ फाइल का जिक्र करना जरूरी होता है। ये भी QC6 में हमें पता है, लेकिन हम इस तरह से मेंशन नहीं करते थे। तो यखरुज में इसका फाइल कहाँ है, तो ये देखना पड़ता है। कई दफ़ा फाइल उस फेल के बाद भी आ रहा होता है, यानी जो जाहिर हो, लेकिन यहाँ पर ये ज़मीर के तौर पर आ रहा है और मुस्ततिर है। ये टर्मिनोलॉजी हमने अगर यूज़ नहीं की तो हम यहाँ यूज़ करने शुरू करेंगे सेवन में कि ऐसी ज़मीर जो छुपी हुई है इसके अंदर, अल-ज़मीरुल मुस्ततिर, उसकी तकदीर यानी वो एक्चुअली क्या है, या होना क्या, वो अगर वो छुपी हुई ना होती तो वो क्या होती, तो वो हुआ थी जो इसके अंदर छुपी हुई है, राइट। तो इस
सर मैं जरा क्लास में हूँ, क्लास खत्म होती है फिर मैं आपसे।
अच्छा, तो नेक्स्ट आ गया मिन। तो मिन हम हमने पढ़ा था पहले कि ये आ, हर्फ जर है, उसको लिखने के दो तरीके हैं, ये हर्फ जर्रिन यानी मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह की तरह, या इसको आप सिफा मौसूफ की तरह लिख सकते हैं, हर्फुन जारुन, ऐसा हर्फ जो कि अगले को मजरूर करता है। और इसको आमतौर पे इसके साथ आप इसम को भी साथ लिखेंगे, यानी मिन के साथ मिन बैत, तो ये जार मजरूर कहलाएगा। तो इसको लिखने का एक और अंदाज शहजाद साहब, हम इसको थोड़ा सा चेंज करके जार मजरूर कर देंगे ताकि पता चल जाए कि दोनों आपस में रिलेटेड हैं, बजाय ये कहने के ये जोड़ी है या कोई और मेथोडोलॉजी, जार मजरूर। और उसके बाद ये मजरूरन बैत जो है बिल कसरा, यानी कसरा इसका अलामत है, और चूंकि ये अगले लफ्ज के साथ कनेक्टेड है, वह हुआ मुदाफ, तो ये टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे। आपको पता पहले भी है कि चीज़ यही है, सिर्फ ये है कि हम कोशिश करेंगे एक स्टैंडर्ड टर्मिनोलॉजी को अडॉप्ट करें, और उस स्टैंडर्ड में भी आप देखेंगे थोड़े थोड़े डिफरेंसेस आएंगे। बैती ही, अब ये आपस में भी एक जोड़ी बन रही है, तो हम कहेंगे अब ही की बात करेंगे तो ये भी ज़मीर है और मबनी है, और ज़मायर मबनी होते हैं। अब इसके अंदर भी थोड़ा सा टेक्निकल, हम अभी डिटेल में नहीं जा रहे। आमतौर पे जो ये ज़मायर होते हैं ये मबनी में आमतौर पे मर्फ वो आ, लेते हैं, बिल बिदम्मा होते हैं, लेकिन अगर इससे पहले कसरा आ रहा हो तो फिर ये कसरा लेते हैं। रब्बी ही भी हो सकता है, जैसे कि जैसे रब्बू हू था, Right so you you know this तो ज़मीर मबनी है फ़ी महल्ले जर, क्योंकि इसका महल है ये, क्योंकि वैसे तो ये मबनी है, ये चेंज नहीं होते, यानी या ये हु होगा या ही होगा, दो कंडीशंस हैं, और मुजाफ इलई इसकी वजह है राइट तो इस अंदाज में हम देखेंगे और आगे मुहा, मुहाजिरन तो ये हाल है तो हम इसको अगर सिंपली हमने कहना है तो हम इसको हाल मंसूब बिलफता आगे जाकर हम कोशिश करेंगे और पढ़ेंगे कि ये हाल किसका है, इसका जू हाल क्या है, या ये उस, यानी इस केस में जो ज़मीर थी उसका हाल बयान हो रहा है तो ये हम आगे चल के करेंगे। सिस्टर अस्मा, ये सिस्टर या ब्रदर सलमान।
जी अस्सलाम वालेकुम सर। सर मेरा क्वेश्चन ये ही से था अब यहाँ पे तो सर कसरा तो ज़ाहिरा है ना तो हम इसको फिर भी अभी महल्ले महल्ले नहीं बोलेंगे।
वालेकुम अस्सलाम। नहीं, ये ज़ाहिरा नहीं एक्चुअली ये हमेशा मैंने तो आपको कहा कि जो ज़मायर होते हैं, ये हु, ये हमेशा एज एज अ हु आता है, इस दमे से आता है राइट रब्बू हु, किताबू who if you remember तो कभी कभी ये
जी सर लेकिन इस केस में जब जब ये नजर आ रहा है हमारे पास ज़ाहिरी तो भी हम इसको फिर महलन कह
नहीं, मबनी नहीं है तो ये ज़ाहिर ये ज़ाहिर और छुपा हुआ, हम छुपा हुआ तो नहीं कहा इसको, मुस्ततिर तो नहीं कहा, ये ज़ाहिर ज़ाहिर ही है।
जी सर फिर महलन
तो सर वो मजरूर वो वो शायद इससे वो हो रही है कि मजरूर है तो कसरा आ रही है ही के नीचे तो इसको हम मजरूर बिल कसरा क्यों नहीं कह रहे? फिर महल्ले जर क्यों कह रहे हैं?
अगर ये नहीं, वो वो एक्चुअली वो इसलिए आया कि पिछला वाला जो है ना वो कसरा इसके साथ है, उसकी वजह से ये कसरा आया है, राइट। अगर ये कुछ कोई और होता, लेट से होता अगर ये होता बैती ना,
बैता हु बैता हु अगर होता ताबर ज़बर होती।
भाई हाँ अगर जबर होती बैता हु, तो अब आप क्या कहती हैं उसको, हु को, इसको बैता हु समझ लें, फिर आप
हाँ सर फिर तो वो समझ में आ रहा था कि वो मबनी और उसका फिर महलन हम उसका एराब कहते तो हाँ ये
तो यहाँ भी वही है, यहाँ पर भी वही है। फर्क यह है कि ये ही का आने का मकसद ये है, इसकी वजह यह है कि एक और सेकंड रूल अप्लाई हो रहा है कि अगर इससे पहले वाले पे कसरा आ रही हो तो ये कसरा लेती है, लेकिन वो भी मबनी ही है।
हम्म।
यानी आप ये कह सकते हैं ये दो तरह से मबनी हो सकता है, अगर बैता या बैतू होता।
ठीक।
सर सर इसने पिछला भी लिया है लेकिन ये मुजाफ अलई भी है तो ये सेकंड रूल ये मुजाफ अलई जो होता है वो भी मजरूर होता है।
जी जी हाँ, लेकिन उसकी वो वो वजह नहीं है। अगर मैं कहता बैतू ना, उसमें तो कोई कसरा नहीं आ रहा,
जी सर।
तो कसरा जो है ना ये ये ये, ये इसका ये ये जो है ना उस तरह से ज़ाहिरी अराब नहीं है, ये ये मबनी है कि चेंज नहीं होता। मबनी का मुराद ये होता है कि जो भी देखिए हर एक के ऊपर कुछ ना कुछ तो होता है ना। अल्लाह जीना, अब अल्लाह जीना का एराब यहाँ पे क्या है, ये भी मबनी है। हम ये तो नहीं कहते कि ज़ाहिर ज़ाहिर होना और चीज़ है। हम ये तो नहीं कहते फतह इसका इसका एराब है।
सर मैं बताऊँ कुछ?
लेकिन सर ये कभी भी अल्लज़ीन ही नहीं होता ना, ये कभी भी अल्लज़ीन ही नहीं होगा ना, ये तो हमेशा अल्लज़ीना ही रहता है।
जी? तो मैंने आप मैंने आपको यही कहा ना इसके दो दो फॉर्मेट हैं। बाकी अल्फाज का एक फॉर्मेट होता है इसके दो हैं। और दो की वजह भी आपको बताई कि इससे पहले कसरा आ रहा है। तो चूँकि जिसके नेबर में कसरा आ जाता है तो वो ये काम करता है। This is a special case special case है।
ठीक है सर, ठीक है सर।
सर ये तो क्यूसी वन में बताया गया था
सर मैं कुछ बात करूँ?
सर जी अगर हम
ये क्यूसी वन में हमने बात की। रब्बू हु
कि कब ये या से पहले कब ये खड़ी जेर लेता है, कब ये उल्टा पेश लेता है, ये सारी चीजें क्यूसी वन में बताई गई थी।
सर
जी जी बताइए बताइए।
सर लेकिन उसकी टर्मिनोलॉजी से मत सीख रहे हैं ना, उसमें
सर
ये ये माहिर के साथ की प्रैक्टिस तो उसमें बताया हुआ था, लेकिन थोड़ा समझने के लिए कहा है कि ये।
कंफ्यूजन आई थी।
सर अगर हम
जी सर हाथ खड़ा कर हाथ खड़ा करके हाथ खड़ा करके बात करें।
सर मैं सर मैं बात करूँ?
सिस्टर अनीस फातिमा का पहले हाथ खड़ा हुआ है। जी सिस्टर।
जी सर, मैं ये कह रही थी कि हमने इस सेंटेंस में मन मुब्तदा कह दिया, नहवी तरकीब में हमने इसका खबर भी डिफाइन करनी है।
आगे है नहीं जो आगे जुमला अभी है नहीं ना।
फ़ेल शर्त और जवाब
ही नहीं जो निकले फिर जवाब शर्त आ जाएगा ना,
ये आगे पूरा हाँ लेकिन
फ़ेल शर्त और जवाब शर्त मिलकर ये सारा खबर बन जाए।
खबर बनती है। ठीक है, ओके।
जी अच्छा तो वो क्लियर हो गया।
डॉक्टर फौजिया शायद कुछ
डॉक्टर फौजिया जी सिस्टर।
जी सर ये मैं ज़मायर के बारे में बात करना चाह रही थी। ये ज़मायर मुतसला जो होती हैं ये हमेशा मजरूर आती हैं, या ये हर्फ जर के साथ आएंगी या इसम के साथ आएंगी और मजरूर होके आती हैं, जबकि ज़मायर मुनफसला जो होती हैं वो मरफू होती हैं।
नहीं
ये लुत्फ़ुर रहमान साहब की ग्रामर की बुक में ये मैंने पढ़ा था, बड़ा अरसा हुआ।
सिस्टर सिस्टर मुत्तसिल हो तो मंसूब भी तो हो सकती है ना।
तो सर मजरूर इनको ज्यादातर कहा जाता है।
फेल फेल के फे, फेल के साथ सर फेल के साथ फेल के साथ
जी ये जो हु हूँ वाली है ना, ये मंसूब और मजरूर इस्तेमाल होते
तो फेल फेल के साथ क्या होता है?
सर ये फेल के
हैं। सर ये मंसूब भी
अगर तकदीर
साथ मंसूब
इस्तेमाल हो सकती हैं और मजरूर भी।
हो सकती है ना,
आएंगी तो फिर वो मफूल बेही के तौर पे आएंगी ना, मंसूब हो जाएंगी, लेकिन ये ज्यादातर मजरूर आती हैं।
फिर हो सकती है ना, नहीं ज्यादातर ना कहे ना, आप कहें दो, दोनों तरह से आ सकती है ना। अगर फेल के साथ आएगी तो मंसूब आएगी, ठीक है, इसम के साथ आएगी तो मजरूर आएगी, अगर हरफ जर के साथ आएगी तो मजरूर आएगी।
जी
तो मतलब ये इसकी डिफरेंट ऑप्शन हो सकते हैं ना।
जी सर, और ये मबनी मबनी होंगी, बस मबनी अला सुकून कह दें या जो भी आप।
जी जी मबनी होंगे जो भी उस पर नजर आ रहा है। जैसे अल्लाह जीना को हम क्या कहते हैं, मबनी अला क्या है ये अल्लाह जीना?
सर ये अल्लाजीना मबनी है इसमें इसम इसमें मौसूला के तौर पे इसको तो हम लेते हैं।
नहीं मबनी किस पे कहेंगे? मबनी अला व्हाट?
मबनी अलाल फतह।
बस फतह यही यही बात है करेक्ट ठीक हो गया। जी चौधरी साहब।
सर हम ये क्यूसी वन से पढ़ रहे हैं कि ज़मायर मबनी होते हैं हु को लिखने के मुख्तलिफ़ तरीके हैं। ये क्यूसी वन से बेसिक चीज़ बताई।
अच्छा क्या अगर मैं रिक्वेस्ट करूँ अगर रिक्वेस्ट करूँ ये ये अगर ना कहा जाए क्यूसी वन से आप देखिए हमने क्यूसी वन में चीजें ये नहीं पढ़ी थी अब सब दोबारा से पढ़ रहे हैं इनको। सो, मतलब है let's be in a learning spirit कि ये चीजें जो है ना आहिस्ता आहिस्ता क्लैरिफाई होंगी और यही मकसद है। तो कमेंट वो करें जो कि पॉजिटिवली हम आगे डिस्कशन को ले जा सकें। ठीक है ना? जी सिस्टर अर्जुमन।
जी मैं खाली ये कहना चाह रही थी कि <clears throat> हम हमेशा जनरली कह देते हैं कि ज़मायर मबनी होते हैं लेकिन ज़मायर में जो जो दो के हैं सीगे वो तो मबनी नहीं होते। तो उनको हमें क्लैरिफाई नहीं करना चाहिए ये बात इन जनरल कि दो की नहीं होती क्योंकि हमने एक दिमाग में ये बन, बन बसा लिया है कि वो सब मबनी होते हैं।
नहीं होते।
तो लेकिन हमें I think ये चीज़ जो है उसको कह देना चाहिए कि क्लियर कि दो
नहीं। सिस्टर कर लें ज़मायर में दो वाले भी मबनी होंगे में दो वाले।
सर आवाज़ नहीं आ रही।
ज़मीरें दो वाली भी मबनी ही होंगी अस्माए मौसूला दो वाले मबनी नहीं होते।
नहीं मैंने तो उनकी अपने आमिर सुहेल साहब के जो लेक्चर्स हैं उसके ऊपर
नहीं वो बात कर रहे हैं हा, हाजा, हाजानी हाजाइनी ये बात कर रहे हैं।
हजानी जी हजानी हदैनी जी।
वो वो ज़मीर नहीं है ना सर वो तो अस्माए इशारा है।
हाजानी हाजाइनी। हाँ वो जमीर नहीं है। वो इस इशारा है इसमा इशारा है।
वो तो इसम है ना।
ओ अच्छा अच्छा जी जी।
इसम है इसम है ये। ठीक हो गया। अच्छा तो हम आगे चल रहे थे। नेक्स्ट आते हैं कि हम तरतीब किस तरतीब से पढ़ेंगे। तो आयात की तरतीब क्या है कि पहले तलावत तर्जमा अल्फाज का ग्रामर मुख्तसर शरा या मुख्तसर तफसीर तदब्बुर और सबसे आखिर में उस तदब्बुर के बाद असबाक। तो दोबारा से इसको देख लें, ये हमारा मेथडोलॉजी है। और मैं यहाँ पर ये आखिरी स्लाइड है इस पॉइंट ऑफ व्यू से, ये मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि I understand कि हम जितना अब तक पढ़ चुके हैं क्यूसी सिक्स तक, अब जो कुछ भी पढ़ रहे हैं इसमें नई चीजें कोई नहीं है, कोई एक आध नई चीज होती है, लेकिन ऑब्जेक्टिव is कि हम इसको रिवाइज करते रहें। तो क्या everybody is in the same spirit कि कुछ लोगों के लिए बहुत ही आसान होगा, कुछ लोगों के लिए थोड़ा सा चैलेंज होगा, कुछ लोगों के लिए रिवीजन होगी, लेकिन ये क्यूसी सेवन ऐसी क्लास है कि हम या तो हम कहें कि जी आप ग्रेजुएट कर गए हैं, तो <laughs> उसका फिर अब क्या जवाब दें हम? शहजाद साहब, ये मैं इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि जब ये क्लास आगे चलेगी, मैं ये नहीं चाहता कि जिसको जिसको समझ में नहीं आ रही वो क्वेश्चन ही ना पूछेगा, आगे से अगला कहेगा ये तो पढ़ा हुआ था। तो I want to stop very first day मैं चाहता हूँ ये बात क्लैरिफाई हो कि हम केटर कर रहे हैं उस स्टूडेंट को जो कि लोएस्ट लोएस्ट लैडर पर है, lowest rung of the ladder है। यानी मैं ये बात कहना चाह रहा हूँ कि अगर बाकी लोगों को इस बात पे कोऑपरेट करना चाहिए कि we will go along with the person who knows the least in this course, not the most. Ji sister Nagma.
जी, मैं दो बातें, एक तो ये है कि मैं उस कैटेगरी में आती हूँ who knows the lowest level पे, क्योंकि मुझे भूलता जाता है जो कुछ सीखती हूँ। लेकिन मैं ये कहना चाह रही थी कि ये अगर हम नहीं करेंगे तो अभी जो सोच रहे हैं, फ्रेश करके आए हैं कि अभी सब आता है, ये भूलना शुरू हो जाता है। सो I strongly feel अपने विद my own experience कि ये करते रहना बहुत जरूरी है। इसी तरह जिस तरह है तभी ये हमारा जो है इसको इसको वरना ये वाला लेवल नहीं रहेगा। We'll start forgetting these things. ये प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है।
राइट, तो मेरी कुछ QC7 से स्टूडेंट से रिक्वेस्ट ये है कि वो थोड़ा सा मतलब है सब्र का मुजाहरा करें और इनकरेज करें QC6 वालों को। ऑल्दो QC6 वाले भी आ, सब कुछ पढ़ चुके हैं, but let's do it in a gradual way. Ji sister Sadia.
Sir exactly मेरा अपना भी यही है क्योंकि we have experience the same thing in our QC six class as well. कुछ लोगों के जाहिर है they were above the above the level और उनके पास नॉलेज बैंक भी ज़्यादा था, तो we were always facing this challenge कि जब वो they were sharing their opinions and thoughts तो मोस्ट ऑफ द टाइम वो मेरे ऊपर से गुजर जाती थी, फिर मुझे इंटरप्ट करना पड़ता था उस क्लास में। तो I would really appreciate कि अगर इस तरह की अप्रोच के साथ चलें कि सारे कुछ हमसे कम लेवल पे होंगे, कुछ ज़्यादा होंगे, कुछ मीडियोकर्स होंगे, तो इस पेस पे चला जाए कि वो सबकी अंडरस्टैंडिंग उसमें शेयर हो जाया करे। मतलब एक बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाई लेवल भी ना शेयर किया जाए इंफॉर्मेशन का जो कि हमारे कुछ साथियों का है, उस लेवल की उनकी नॉलेज है which we can not just cop up. और बिल्कुल मैं कहती हूँ कि उतने भी ना चले जाएं कि अभी हम बहुत ही बेसिक लेवल की बातें पूछना शुरू कर दें। अगर हमें लगता है कि कोई चीज़ हम पहले से पढ़ चुके हुए हैं तो वन अप्रोच could be कि हम थोड़ा सा स्कैम थ्रू करें कर लें अपनी प्रीवियस बुक को भी, ताकि वो भी एक इरिटेशन बाकियों के लिए ना कॉज कर रहे हो for for very basic things.
I fully agree sister Sadia. अब मैं चाहता ही हूँ कि हम कोई लैंडमार्क सेट करें कि कौन आ, अपने आप को who is brave enough, courageous enough to say कि मैं मैं एट अ लोअर लेवल हूँ, तो मुझे एक स्टैंडर्ड बनाया जाए कि अगर मुझे समझ आ जाए तो उसका मतलब है सारी क्लास को समझ आ जाएगी। एनीबॉडी?
मैं हो सकती हूँ सर।
जी मैं भी हो सकती हूँ बिल्कुल।
नहीं, नहीं मुझे हाथ खड़ा करके बताइए।
मेरा हाथ पहले से खड़ा।
सिस्टर अस्मा आप तो आप तो माशाल्लाह जो है ना चले मैं सारे सारे नाम ये नोट कर लेता हूँ कि ये
ये सिर्फ अस्मा का नहीं सर
नहीं नहीं सर।
अच्छा,
ना ना सिस्टर ना सिस्टर अस्मा है ना सिस्टर सीमा ज्यादती ये ज्यादती मैं वाकई लो like because I keep on forgetting मुझे मुझे याद रखना बहुत मुश्किल होता है रूल्स को। सो I do feel मुझे आप बिल्कुल
मैंने ये मैंने ये नाम लिख ली है।
Happens with everyone.
Arjumand Zia भाई। नहीं इसमें चौधरी साहब मैंने आपका नाम नहीं लिख रहा मैं। मकबूल साहब सिस्टर नीलम अच्छा ठीक हो गया। और सिस्टर शबनम।
मैं हमेशा अपने आप को सबसे लो लेवल पे समझता हूँ हमेशा।
अच्छा नहीं वो सब सही है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ एक रियलिटी में अगर हमें सबको पुल करके ले जाना है तो मेरी एक जिनके नाम मैं लिख रहा हूँ ना इनके साथ एक कंडीशन भी अब है। इन्होंने फिर ब्रेव इनफ होके गलतियाँ भी करनी है। यानी गलती से मुराद ये है कि नहीं समझ आती तो आप कहिए मुझे समझ नहीं आ रही। You will not stay quiet sister Anila ये तो लिस्ट लंबी होती जा रही है।
सर इसमें सर इसमें बस थोड़ा सा ये कभी कभार ये हो जाता है कि जैसे कोई हम बहुत ही बेसिक सवाल पूछें तो जरा थोड़ी सी वो कहते हैं शाइनेस फील होती है कि यार ये तो क्वेश्चन बहुत ही बच्चों वाला लग रहा है। बट एक दफा पूछ के उसकी क्लैरिटी हो जाती है तो फिर नेक्स्ट टाइम के लिए वो लर्निंग हो जाती है। मेरे ख्याल में ये जरा मुझे और अस्मा को फील होता है कभी कभार ये।
सलमान भाई एक आप ही लर्न कर रहे होते हैं। बहुत से ऐसे होते हैं जिन्होंने जिनका जिन्होंने वही सवाल पूछना था लेकिन वो उन्होंने ज़रूरत नहीं की या उनको उनको याद नहीं रहा। तो इसलिए no question is too simple so इसका मतलब मैंने ये एक दो तीन चार आठ दस नाम लिख लिए हैं। तो मैं शहजाद साहब आपने कंफर्म करना है। मैंने चौधरी साहब का नाम इसमें से निकाल दिया बाकी आप मुझे बताइएगा कि कौन से नाम जो है ना वो सही है ताकि फिर हमारा एक गेज बन जाएगी ना कि मैं कहूँगा कि सलमान भाई आपको बात समझ में आ गई तो अगर उन्होंने कह दिया यस तो मैं समझ जाऊँगा कि बाकी
सर क्लास में फिर सवालात भी इन लोगों से जरा ज़्यादा किए जाएँगे।
इनसे ज़्यादा करेंगे राइट। याकूब भाई ने भी अपना नाम लिख दिया याकूब भाई ने क्यों लिखा अपना नाम? वो तो अच्छा चलें। एनीवे ज़िया मुगल साहब भी आ गए जवाद साहब भी आ गए और हबीब रहमान साहब आपने भी हाथ खड़ा कर दिया लिख दिया चलें ओके।
सर ये कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि फिर वो पूछता है तो फिर जरा हम चाह रहे हैं कि
मेरा मकसद ये है कि मकसद ये है कि शाइनेस को फील ना करे और वो तो वो हम सबको ना इकट्ठा लेके चलें because मेरे ख्याल में दो या तीन महीने में you will all be at the same level इंशाल्लाह।
जी, जी, बिल्कुल सर।
इंशाल्लाह सर इंशाल्लाह सर। बस सर एक चीज़ है कि एनकरेजमेंट मोटिवेशनल और ये जो दो तीन चीज़ें ना ये ज़रूर होनी चाहिए। अगर कोई क्वेश्चन पूछता है तो फिर भी उसको एनकरेज करना चाहिए कि ओके नो प्रॉब्लम आप इसको yes. आगे चलें। ताकि और दूसरी सर मोटिवेशन बड़ा ज़रूरी है क्योंकि हम सर अभी इस प्रोसेस में हैं हम चल रहे हैं इन चीज़ों पे कुछ मिस्टेक्स हो सकती हैं हमसे। तो एक चीज़ें जो तीन चार चीज़ें ये अगर हमें थोड़ा हों तो इंशाल्लाह हम ज़रूर आगे ग्रेस्प कर लेंगे। सर बस यही मेरा कहना था। ठीक है thank you
you most welcome तो अब बाकी आप हाथ नीचे कर लें थोड़ी देर के लिए। ये जरा हाथ नीचे कर लें थोड़ी देर के लिए ताकि फिर हम दोबारा स्टार्ट करें ना। अच्छा तो आइए हम Surah Al Hajj की इंट्रोडक्शन आज करते हैं मजामीन को डिस्कस करते हैं कि what is so special about Surah Al Hajj. तो बिलीव करें कि आफ्टर अ लॉन्ग टाइम एक ऐसी सूरा आई है जो कि कई लिहाज से मुनफरद है। It is unique in many many ways और जब मैं मैनी वेज कह रहा हूं तो आप यूँ समझिए कि हम पढ़ते रहे अब तक एक कॉन्सेप्ट कि जी कौन सी सूरा मक्की है और कौन सी मदनी है। और मक्की सूरा वो कहलाती है जो हिजरत से पहले पहले नाजिल हुई, वो मक्की कहलाती हैं। और जो हिजरत के दौरान या हिजरत के बाद जो नाजिल हुई वो मदनी कहलाती हैं, चाहे वो मक्का में ही रिवील हुई हो बेशक बाद में। तो मक्की और मदनी का एक कॉन्सेप्ट है। और हमें यह भी पता है कि मक्की जो आयात हैं, ख़ासकर शुरू की जो आयात हैं, उनमें जो सेंटेंसेस हैं, आयात हैं, वो शॉर्ट हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, और जो बेसिक तौहीद, रिसाला, आखिरत पे कंसंट्रेट करती हैं और और अपील करती हैं टू the मुशरिकीन। तो एक एक सर्टन बन जब आपको पता चल मक्की सूरा है तो आपको उसके मजमून के बहुत सी चीज़ें ऑटोमेटिकली पता चल जाती हैं, क्योंकि उस वक्त मुसलमान, I mean less than hundred मुसलमान थे, उनकी जो लाइफ थी उसके साथ जो जो उनके साथ हो रहा था उसके मुताबिक उनके मुसीबतें पड़ रही थी। और सो मक्की और मदनी हमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताती है। तो Surah Al Hajj जो है, क्या ये मक्की है या ये मदनी है? किसी ने रिसर्च की है?
जी ये मदनी होगी।
मदनी होगी। चले वन ऑप्शन। किसी और का कोई क्या ख्याल है?
सर दोनों है।
दोनों है सर, मदनी और मक्की।
दोनों लिखा हुआ है सर, मक्की भी है, कुछ हिस्सा मदनी भी है, कुछ मक्की है।
अगर आप कोई क्वेश्चन क्विज में दे दिया जाए तो ये फेयर क्वेश्चन होगा कि ये सूरा कौन सी मक्की है या मदनी है। तो इसका जवाब आपने दुरुस्त कहा कि ये सूरा ऐसी है कि कुछ हिस्सा इसका मक्का में नाजिल हुआ, कुछ मदीना में। वैसे तो अक्सर सूरा के साथ ऐसे ही है, लेकिन आमतौर पे चंद आयात मदनी हो जाते हैं या मक्की हो जाती है, लेकिन एक एक बड़ा पोर्शन जो होता है वो या मक्की होता है या मदनी होता है। तो इसमें अगरचे बहुत सा पोर्शन मक्की कहलाता है, और बहुत सा मदनी, लेकिन इसका मैक्सिमम जो पोर्शन है वो मक्की है फिर भी। और इसका अंदाज जो है उसमें मक्की होने का, देखिए दोनों तरफ मैं दोनों आपको व्यूज दे रहा हूं ताकि हम हम प्रिपेयर्ड हों कि मक्की अगर है तो कैसे है। इसका जो आगाज है और इसका जो इख्तिताम है उसका स्टाइल बिल्कुल मक्की सूरा जैसा है, राइट। बहुत फोर्सफुल है, बहुत वार्निंग्स हैं और टोन इसका निहायत अग्रेसिव है, यानी एक खौफनाक अंदाज है कि ये आखिरी वार्निंग दी जा रही है मक्कन्स को कि भाई क्योंकि अब इसके बाद हिजरत हो जानी है कि अगर तुम अभी भी नहीं संभले, that's it. सो बारह तेरह साल की दावत के बाद ये अल्टीमेट सूरा है in terms of the approach to तौहीद, आखिरत एंड रिसाला। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आप कह सकते हैं कि मक्की मदनी, इसका जो दरमियाना हिस्सा है उसमें मदनी मजामीन है और एक बहुत बड़ा मजमून जो इसमें है वो है हज। और हज इसका मजमून जब बनता है तो उसमें एक बहुत बड़ी एक विजडम है कि जो हज का कॉन्सेप्ट ये है कि it is the single ऐसा अरकान है जो तमाम उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा करता है और उनका पोटेंशियल बताता है। What is the potential of Muslims, वो आपको हज पर पता चलता है। जहां पर एक तो उनके जो यानी एक तो इक्वालिटी पे आ जाते हैं, सब एक जैसे होते हैं, चाहे कोई बादशाह या चौकीदार है, they look alike और वो इकट्ठे हैं, और जिन्होंने ये एक्सपीरियंस किया हज पर they can understand, और उसकी पावर ऑफ हज और उसमें जो आपका जो जो आप करीब होते हैं अल्लाह ताला से और जिस जो आपको मांगते हैं और जो उसके इफेक्ट्स आते हैं, तो Hajj in itself is a whole big chapter जो हम बात करेंगे। तो हज डिस्कस हुआ है और किसी लिहाज से हज जो है ना ये इसका मरकजी मजमून कहलाया जा सकता है, यानी एक ये पॉइंट ऑफ व्यू भी है। एक्चुअली सूरा में बड़ी खास बात पता क्या है, it is it is a beautiful merging of opposites. जैसे मक्की और मदनी इसमें है, इसी तरह कुछ आयात दिन में नाजिल हुई, कुछ रात में हुई, कुछ सफर में हुई और कुछ हदर में, यानी कि जब वो सफर में नहीं कर रहे थे। कुछ आयात इसमें से ऐसी भी हैं जो नासिख हैं, जिन्होंने जो कि मनसूख हो गई, तो नासिख मनसूख का कॉन्सेप्ट भी इसमें आएगा। कुछ ऐसी आयतें हैं जो मुहकम है, यानी क्लियर हैं और अहकाम के हद तक, और कुछ मुतशाबिया हैं। कुछ ऐसी आयात हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर थे तो नाजिल हुई, और कुछ ऐसी आयात हैं जब वो सवारी पर नहीं थे। तो ये एक इम्तिजाज है जो कि बाय इटसेल्फ इस सूरा को रेज करता है एट अ लेवल कि मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग ये है कि इसकी स्टडी जो है it is like studying the Quran in a nutshell in many ways, क्योंकि हम इसमें जो टॉपिक, जो मेन थीम है दीन की, तौहीद, रिसाला और आखिरत, उसको उसकी क्लाइमेक्स के तौर पे मेंशन किया गया है इस सूरा के अंदर।
अच्छा, मदनी हिस्से में इसके अलावा और क्या बातें हुई हैं जो पता चलती है? ज़कात, नमाज बाजमात और ख़ास तौर पे किताल के पहले अहकाम Surah Al Hajj में है। ऑब्वियसली ये चूंकि शुरू की सूरतें हैं, तो इसका मतलब है इस सूरा में मुसलमानों को पहली मर्तबा अपने आप को फिजिकली डिफेंड करने के लिए और अग्रेशन के लिए इजाज़त दी गई। यहाँ पर यह भी समझ लें कि ये जो सूरतों का जो ऑर्डर है, यानी ये किसने डिटरमिन किया था? एक तो नज़ूल के एतबार से बात होती है ना, नज़ूल के एतबार से ये सूरा कहाँ पर है? Towards the end of Meccan period, बिल्कुल आखिरी दौर। ऑब्वियसली because हम बात कर रहे हैं उसके बाद मदनी दौर शुरू हो जाएगा। तो आ, इसका जो जो ऑर्डर है सूरतों का वो क्या तौफीकी है? क्या ये अल्लाह ताला की तरफ से डिटरमिंड था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बताया, या ये बाद में सहाबा ने इसको अरेंज या रीअरेंज किया? मैं बात कर रहा हूँ जो कि इसका मुसहफ का अंदाज है। तो इसकी जो जो मेजॉरिटी ओपिनियन है जिसको हम फॉलो कर रहे हैं इन this sense, वो ये है कि ये तो तौफीकी है। और और ये अगर आप इसके मजमून को देखें तो you do find कि जो पिछली सूरा का जो एंड मजमून हो रहा है वो ब्लेंड कर रहा है Surah Al Hajj के साथ। इस पर भी हम बात करेंगे when we start it. और फिर जो बाईस
सर तौफीकी से क्या मकसद है? मतलब तौफीकी का क्या मतलब है?
जी तो मतलब क्या अल्लाह ता, अल्लाह ताला के हुक्म से है, बाद में किसी ने इसको जो है ना खुद से अरेंज, देखिए ना क्वेश्चन अराइज करता है कि ये सूरा अभी कर दी है, नाजिल बाद में हुई थी, फिर पहले कर दी है। तो एक तरफ हम मक्की मदनी की बात कर रहे हैं कि ऑर्डर क्या है, नज़ूल के एतबार से है, लेकिन जो मुसहफ के एतबार से इसकी जो ऑर्डर है वो तो डिफरेंट है, राइट। सो उस पॉइंट ऑफ व्यू को, को, को और ये जो मेजॉरिटी ओपिनियन वो ये है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि कौन सी आयत कहाँ रखनी है, कौन सी सूरा कहाँ रखनी है, इसका ऑर्डर जो है वो डिटरमिन्ड है। और फिर जब आप इसको स्टडी करते हैं तो पता चलता है कि इसकी इसकी खास वजह है और हिकमत है। जैसे हम इस सूरा में देखेंगे कि बाईसवीं जो जो ये बाईसवीं सूरा है, राइट, नज़ूल के एतबार से नहीं, इसके ऑर्डर के एतबार से, तरतीब के एतबार से। तो अगर आपको याद हो कि जो बाईसवीं हमने शुरू की थी, सॉरी ये तेईसवीं है, बाईसवीं जो थी सूरतुल अंबिया थी, राइट, ट्वेंटी ट्वेंटी टू। तो उसमें उसमें क्या था कि जब स्टार्ट होती है तो बात हुई थी इक़्तरबन नास हिसाबुहुम वहुम फी गफलतिन मुअरिदून, कि नज़दीक आ गया है उनके हिसाब का वक्त और वो गफलत में पड़े हैं। ट्वेंटी थ्री कैसे शुरू हो रही है कि वो जो करीब आना था वक्त वो आ गया है। इन ज़लज़लत साअति शैउन अज़ीम, यानी जिसकी प्रेडिक्शन की गई थी पिछली सूरा में वो स्टार्ट होते ही वो चीज़ आ गई है। तो ये एक मर्जिंग है जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है विच शोज़ के जी अगरचे ये नज़ूल के एतबार से अगर एग्जैक्ट ना भी हो लेकिन तरतीब के एतबार से इसका मतलब यह कि तरतीब का एतबार जो है हमारे लेसन्स हमें हमारे लिए लेसन्स देता है यानी हमें कोई ना कोई उसका फ़ायदा होता है। अब ऑडियंस कौन है? जब भी सूरह शुरू करते हैं तो ज़ाहिर बात है अगर ये मक्की दौर की थी तो ऑडियंस मुशरिकीन मक्का थे। और इस इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात जैसे कहा ना ये इम्तिजाज है दोनों तरफ का। इसमें जिक्र है मुशरिकीन मक्का का भी इसमें जिक्र है यहूद और नसारा का भी और इसमें जिक्र है ईमान वालों का भी मोमिनीन का भी और इसमें जिक्र ऐसे मोमिनीन का भी है जो है आला हर्फ यानी जो ऑन the fence हैं। कहा जा सकता है मुनाफिकीन का एक दर्जा भी हो सकता है और और वीक या कमजोर मुसलमानों का भी। तो देखिए कैसी इंटरेस्टिंग सूरा है। ये तमाम कैटेगरीज डिस्कस की गई हैं यहाँ पे। और दूसरी बात जो बताती है कि पिछली सूरा इसके साथ जो है वो ज्वाइन हो रही है कि पिछली सूरा के अंदर पहला हिंट दिया गया था फतेह मक्का का। अगर आपको याद हो कि वो आयत थी जिसमें कहा जा रहा था कि हम ज़मीन को कम कर देते हैं, किनारे किनारों से करीब करते जाते हैं। मुराद यह है कि इनके ऊपर ज़मीन कम हो रही है या ये यानी फतेह मक्का is about to come और फिर यहाँ पर यानी इसके ऊपर फर्दर जो है अब उनको ताकत दी जा रही है कि वो ये हासिल कर सके। उसके अलावा आप देखें तो जो और मजामीन डिस्कस होते हैं आगे जाकर, जब हज की बात हो रही है तो फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा और उन्होंने हज पे किस तरह यानी वो वो कॉल दी जो आज तक मौजूद है और हज पर लोग जाते हैं। एंड सूरह किधर हो रही है? हौसले पे यानी तसल्ली दी जा रही है। हज के मुतालिक बहुत से अहकाम है जो मैं अभी डिस्कस नहीं करता, लेकिन हज के ऊपर एक पूरा एक टॉपिक है कि यहाँ पर हम हज से क्या सीखते हैं। बल्कि मैं चाहूँगा कि हम जब वहाँ पहुँचें तो हम हज के वो उन चीज़ों पे रिफ्लेक्ट करें कि जिससे उम्मत स्ट्रांग हो सकती है और हम अगर हज पे जाएं तो इन चीज़ों का ख्याल रखें कि how does that help in our day to day life. मैं चाहता ये हूँ कि अगर हम आयात का uh, इस के एंड पे एंड ऑफ तालीम कुरान के आखिर में एक खुलासा सा दिया हुआ है, अगर उसको जिससे से ताजुन्निसा आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
सॉरी सर वैसे हाथ लग गया।
अच्छा तो मैं ये चाह रहा था कि अगर एक क्योंकि एट थर्टी हो रहे हैं, मैं सिर्फ आपको मतलब कुछ तो मैंने आपको बैकग्राउंड से दिया है कि इसमें अहले हक के अंजाम की बात भी होगी, अहले बातिल के बारे में भी बात होगी, मस्जिद हराम के बारे में, उसकी एंट्री के बारे में, शिर्क के बारे में क्या है, आजिज़ी करने वाले कौन हैं और कुर्बानी का मफहूम क्या है, ये बात कि अम्बिया की मदद हमेशा आती है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तफसील से वाक़या कि किस तरह हज पे उन्होंने बुलाया और कुर्बानी के मुतल्लिक कि अल्लाह ताला को क्या पहुंचता है और मुसलमानों को इजाज़त दी अपने हक में खड़े होने की। क़यामत के दिन अल्लाह ताला ख़ुद फ़ैसला करेंगे। और सबसे बढ़ के बात कि मुस्लिम को जो लफ्ज़ है वो पहले भी था हमारे लिए, अब भी है। मैं ये चाहता हूँ कि नेक्स्ट वीक के लिए अगर आप लोग उसको पढ़कर आ जाएं एट the end, तो Surah Al Hajj शुरू करने से पहले नेक्स्ट वीक में सिर्फ पॉइंट पॉइंट्स में ना Surah Al Hajj के मज़ामीन को पॉइंट आउट करके then we'll start with Surah Al Hajj next time. और हमारी कोशिश होगी कि पहली चार यानी पहले दो सफ़ात हम मुकम्मल करें। तो आज I am leaving, कोई फाइव मिनट्स के कोई क्वेश्चंस हैं तो मैं वो आंसर कर लेता हूँ अंटिल नेक्स्ट वीक। जी सिस्टर शबनम।
जी सर, मैं ये कह रही थी कि हमारे पास दो पाराज है ना तालीमुल कुरान के, तो फिर बाकी जो हैं इस कोर्स से मुतालिक वो हम आपसे
अच्छा शहजाद साहब, ये तो आपने इनको तलीमुल कुरान देना था।
आ, वो जिन जिन को चाहिए वो बता दें, उनको कोरियर कर देते हैं, मुझसे राब्ता कर लें।
अच्छा, आप जहाँ भी लोग रहते हैं ना, आपके करीब अगर कोई बुक स्टोर हो तो वहां से मिल नहीं जाता ये शहजाद साहब?
जी आप अपने जी करीबी बुक स्टोर से, कोई इस्लामिक बुक स्टोर है वहाँ पता भी कर सकते हैं, अगर आपको मिल जाए वहाँ से तालीमुल कुरान पारा साबिर करनी वाला तो वहाँ से ले लें।
क्योंकि मैं इसकी वजह यह बता रहा हूँ कि कोरियर के चार्जेस आजकल जो है ना, मिनिमम चार्जेस साढ़े चार सौ रुपए हो गए हैं। शहजाद साहब ऐसे ही है? तो एक सौ बीस रुपए या एक सौ तीस रुपए का पारा है और अच्छा एक सौ पचास एक सौ पचास का
जी सर ऐसे ही एक सौ पचास एक सौ पचास रुपये का पारा।
ये
पारा है और साढ़े चार सौ उस पर वो कोरियर ले लेते हैं।
बड़े शहरों में सर, बड़े शहरों में तो है ये इस्लामिक बुक सेंटर।
पी डब्ल्यू डी में पी डब्ल्यू डी में भी शॉप है, वहां पे भी अवेलेबल होते हैं।
तो जरा शेयर कर देना इस इस ग्रुप में सबके लिए शेयर कर।
नहीं सर, छोटे शहरों में मुश्किल है ना ये।
ठीक।
सब हर जगह है सर, ये हर अच्छे बड़े स्टोर पे मिल रहे होते हैं, जहाँ बुक्स होती है ना वहाँ मिल जाती है।
सर
अगर नहीं,
चलिए सर चेक कर लेते हैं, फिर अगर नहीं मिलते तो फिर कर लेंगे ये।
अल-बलाग पर भी मिल जाते हैं जी टेन में।
अच्छा अगर एक और काम भी करें ना, जब तक नहीं मिलते, इसका कोई पीडीएफ नहीं है या कोई ऑनलाइन वर्जन?
तो वो चेक किया जा सकता है। वैसे एक दफ़ा पहले ढूंढा था उस वक्त तो सेम नहीं मिला था, इस जैसे तो मिल गए थे, ये वाला नहीं था पीडीएफ।
ये ये कैसे हो सकता है?
तो वो उनकी उनसे उनसे राब्ता किया था जो ये इसको प्रिंट करते हैं तो उन्होंने कहा था कि हमने इसको रिस्ट्रिक्ट रखा हुआ है। वहां पर एक जगह पर उन्होंने बताया था कि ऑनलाइन मौजूद है, शायद वहां से भी परचेज करना पड़ता।
ओके ओके, ऑनलाइन भी परचेज करना पड़ता है। अच्छा चलें, एनी अदर क्वेश्चन? जी सिस्टर सादिया, आपका क्वेश्चन कमेंट।
जी सर, एक तो ये बता दें कि हमने कौन कौन से नंबर के पारा लेने होंगे। दूसरा जो मेरा क्वेश्चन था वो इससे रिलेटेड था कि चूंकि हमें मर्ज किया है ना अपने QC7 में, और इनने दो क्विज भी दे दिए हैं और काफी सारा ये पहले से कवर कर चुके हैं, तो हम वो कैसे कैचअप करेंगे, उसके लिए आपकी क्या स्ट्रैटेजी है?
ये सीक्रेट है, इसके राज है इसका कोर्स का कि आपको पता भी नहीं चलेगा और छह महीने में आप इनसे आगे निकल जाएंगे इंशाल्लाह।
राइट।
चौधरी साहब सही कह रहा हूँ ना मैं? इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह
इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह।
जी सिस्टर ऋषि, आपका कमेंट क्वेश्चन।
हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम सर। मैं ये पूछना चाह रही थी कि आपने इसमें लिखा है कि दो मुसहफ के दो पेजेस, तो ये तालीमुल कुरान वो तो ज्यादा जाहिर पेजेस बनेंगे, तो काइंडली अगर कर लें। दो दो सफ़े में।
अच्छा चले, शहजाद साहब, इनका क्वेश्चन मैं समझ गया हूँ कि मुसहफ के तो दो पेजेस हैं, तो वो जो आयात हमारे तालीमुल कुरान में बनती है ना, वो इनको बताई जाए। यानी जिस तरह के मैं तो क्या करता हूँ, खुद चेक कर लेता होता हूँ, तो आप भी अगर ये करना चाहें तो आप क्या, मसलन मैंने ये चेक किया था कि अगर मैं देखूं यानी नंबर वन से लेके फिफ्टीन, एक से पंद्रह जो आयात है ना, ये दो सफ़े दो सफ़े हैं, दो मुसहफ के दो सफ़े हैं, वन टू फिफ्टीन। तो ये आप चेक कर सकते हैं, सबसे देख के आप इधर से ना निशान लगा लें।
ठीक है सर, वो एक्चुअली डिफरेंट जो है वो डिफरेंट होते हैं ना, हर मुसहफ
नहीं, मुसहफ हमारे लिए स्टैंडर्ड तो वो मदनी मुसहफ है ना, मदीना मुसहफ,
पंद्रह लाइनों वाला।
जी ठीक है सर।
शहजाद साहब ये जरा बता दीजिए, शहजाद साहब ये ग्रुप पर बता दें, एक्सप्लेन कर दें कि जब हम मुसहफ कहते हैं तो उससे क्या मुराद होता है।
जी sir.
Sir easy Quranic Arabic dot com पे भी आप चेक कर सकते हैं।
ओ यस, दो बातें माजिद भाई आपने याद करा दिया, दो बातें। एक तो easy Quranic Arabic dot com का आपको सबको पता ही है, राइट? पता है ना सबको, किसी को नहीं पता तो?
कर रहे हैं।
दूसरी बात है कि आप सब अपने शेयर करें वो आईडीज शहजाद साहब के साथ, तो आपको QC7 की जो ऐप है वो आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं, उससे भी बहुत हेल्प मिलेगी आपको इंशाल्लाह।
सर काइंडली पारा नंबर बता दीजिए।
पारा नंबर सत्रह,
पारा नंबर सेवनटीन,
पारा नंबर सेवनटीन है।
सेवनटीन
सेवनटीन है, सेवनटीन।
सेवन, ठीक है। Any other questions, comments?
Thank you sir.
वो QC7 वाले को अगर कुछ कहना चाहें? Okay, so thank you so much for today session. इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह।
अरे आज की रिकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा इसको अगर शेयर कर लें हम अपने ग्रुप के ऊपर ज़्यादा जल्द से जल्द।
ये बिल्कुल शहजाद साहब कर लीजिए। और इसमें मैं भी देखा किसी ने शेयर किया हमारे साथ, सिस्टर तमकीन ने, कि ये कहाँ से मिल सकता है ऑनलाइन, ये ऑनलाइन परचेज है। Okay, thank you for sharing this sister Tamkeen.
Sir के उसी सिक्स का जो रिजल्ट है अगर वो भेज दिया जाए।
Shahzad साहब प्लीज हैंडल the result.
sir वो सर्टिफिकेट्स जब इनको सेंड किए जाएंगे तो उसके साथ इनके ब्रेकडाउन भी आ जाएगा।
अच्छा, तो आप इनको मेल में भेज रहे हैं सर्टिफिकेट्स,
जी सर, पीडीएफ फॉर्म में आएगा।
पीडीएफ फॉर्म में आएंगे, ऑनलाइन आएंगे। चलें ठीक है, ओके।
सर अब हमारे QC7 के भी तो मार्क्स कुछ चेंज हुए होंगे, तो वो हमसे भी फिर प्लीज शेयर कर दें।
हाँ वो चेंज हो गए हैं। अब ये हुआ है कि मैं, मैंने कहा था शायद कोई इसको कोई टॉपिक को नहीं छेड़ेगा, तो <laughs> ये तो ये तो ये तो जब तक मैं रहूंगा मुझे ये जो है ना काम जो है ना सीने में रखना पड़ेगा।
तीन मिनट ऊपर हो, तीन मिनट ऊपर हो गए हैं वो नंबर्स के लिए मुझसे राब्ता करने में बता दूं।
सर उस पर
हाँ शहजाद साहब उनको गुड न्यूज दे देना कि नंबर बढ़ बढ़ गए हैं सबके।
उस पर
और अगले नंबर में मैं
तो सब पर्दा पड़ा है तो अच्छा है।
जी जी इंशाल्लाह
सर पर्सनल सबको भेज दें तो मेरे ख्याल में वो सही हो जाएगा।
पर्सनल पर्सनल भेजें, बिल्कुल बिल्कुल, ये ना हो कि आप किसी को किसी को बता देंगे फिर तो एक और इश्यू हो जाएगा।
<laughs> जज़ाकल्लाह।
राइट, चलें सबको अलग अलग बता दें। जज़ाकल्लाह खैर।
सर correct हो गए ऑटोमेटिकली सबके।
I once again चलें, अगर नहीं भी पता तो सिस्टर नुसरत कुछ बताना चाह रही हैं। जी सिस्टर नुसरत।
सर हम लोगों को आपने प्रमोट कर दिया है, लेकिन QC7 वालों को सारों को सलाम हमारी तरफ से, और इनके साथ बना के रखनी पड़ेगी क्योंकि जूनियर्स के साथ फिर बहुत बुरा होता है।
नहीं, अभी हमने आपको अगले अगले हफ्ते मेंटोर्स भी तो चूज करने हैं शहजाद साहब, वो मेंटरिंग वाला भी जरा हम डिस्कस करेंगे कि कैसे इसको हम नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना है। शायद जरूरत ही ना पड़े, but we can discuss that.
इंशाअल्लाह।
सर इनसे इंशाल्लाह हम बहुत कुछ सीखेंगे भी सेवन की सीनियर क्लास से और कोशिश करेंगे कि हम जरा ज़्यादा ज़ोर लगा के इनके स्टैंडर्ड तक आ जाएँ इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह। मे, मेरा तो ख्याल ऑलरेडी स्टैंडर्ड्स बहुत हाई हैं हम उसको ना दोबारा रिवाइज करेंगे और देखिए थोड़ा सा बार रेज भी तो करना चाहिए ना शहजाद साहब। एक लेवल आहिस्ता आहिस्ता ऊपर ऊपर जाएँगे तो फिर ज़रा खुशी भी होती है चैलेंज भी आता है लाइफ में राइट तो इमाद भाई बड़े इंटरेस्टिंग शेयर करते रहे।
ठीक है।
इमाद भाई if you are with us तो थैंक यू आपके शेयर्स बहुत बेनिफिशियल होते हैं। जजाकल्लाह खैर। सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
जज़ाकल्लाह।